हम जो पढ़ रहे थे वो, Software發 intensive औरडायलोग फूलोओ के साथ सात्wow हमने क्या कर लिया था last class में ख्युग मुझे यह चाहिpus है और यह अंच्स अच्छा यह था अच्छा यह हमने server last class में लिखलिया था जो क्या Scratchול के server eke express का server है सहिए इसमें ये port वगर हमने set कर ली थी express.json body parsing के लिए लगा लिया था Morgan एक library लगा लिया थी जो logs वगर करने के काम आती है और उसके बाद ये webhook request के नाम से हमने जाके देखा था dialogue flow के documentation में कि request जब webhook पे आती है तो वो कैसी होती है अच्छा फिर इस request के अंदर से ये तो ping हमने ऐसी बना लिया था कि server चल रहा है कि नहीं चल रहा है चेक करने लिए अच्छा फिर हमने क्या बना लिया था एक अदद webhook बना लिया था जो हमने dialogue flow के साथ as a fulfillment connect कर दिया था अच्छा इसमें हमने क्या किया बोडी में से intent का नाम निकाला और parameters निकाले सारे और फिर हमने क्या किया था intent के नाम के साथ अगर welcome intent है तो हम उसको एक certain type का response भेशते था अच्छा इस welcome intent में हमने simple hi hello नहीं बोला था हमने time देखा था और उस बंदे का specific time zone का time देखके और फिर मैंने क्या किया था उसको good morning, good night, good afternoon के साथ एक जुमला construct करके उसको भेजा था ठीक है यह हमने response करके और greeting यहाँ पर डाल के भेजा था जो के conditional है अच्छा और response.send करके हमने text के type का response जो भेजना सीख लिया था ठीक है अच्छा टेक्स्ट के इलावा भी response होते हैं जैसे के पाँच total responses है उनको हम कोशिश करेंगे कि आज की class में discuss कर लिया जाए अच्छा यह welcome intent हमने बना लिया था उसके बाद new order के नाम से एक intent था हमारे पास जिसमें हम क्या करते थे कुछ पैरमेटर्स सेलेक्ट करते थे और basis on those parameters हम क्या करते थे बंदे को जो वो उसको process करते थे रिक्वेस्ट को जाहिर है अच्छा हमारे पास जो पैरमेटर्स में क्या क्या है यहां पर collect हो रहा है quantity पीजा का size और पीजा का flavor यह तीन चीज़े हमारे पास आ रही है जो हमारे पास predefined इसको wrap करना पड़ेगा शायद यह हमने response बना के उसको भेजा अच्छा हमें इस point क्या करना था यहां पर इसको database में save करना था हम to do save in database तो यहां पर यह to do हमारा एक रहेगा कि यहां पर database में इसको save करना था हमें और उसके बाद हमने कहना था कि आपका order place हो गया अच्छा और यह पूरा sentence बना के हमने इसमें भी text के type का response हमने भीजा था हमने इसमें कोई दूसरे type का response नहीं भीजा था अच्छा एक हमारे पास default था default कब चलेगा जब इन दोनों में से कोई intent match नहीं होगा सभी है switch है switch if else की तरह होता है switch हम लोग उने पढ़ा है जब javascript पढ़ रहे थे हम तो यह if else की तरह होता है पहले इसको match करेगा यह नहीं हुआ तो अगले को करेगा यह भी नहीं हुआ तो default else है last हो उसको लाजमी चला देगा switch case हम इसलिए यूज करें थोड़ा cleaner to write है clean code हो जाता है थोड़ा इससे तो हमने default में क्या बोला कि sorry webhook don't know answer of this intent हमने यह बात बोलके यह वाली request को यहाँ पर खतम कर लिया ठीक इडिक तो यह थोड़ा सा हमने recap किया कि last class तक हम क्या चीज़ें पढ़ चुके थे अच्छा और हमने dialogue flow के अंदर क्या कर लिया था वो भी ज़रा देख लेते है को enable कर दिया था webhook call को enable कर दिया था तो क्या होता था कि जब भी कोई high बोलता है यानि कि जो training phrase जो भी है इसका वो बोलता है अगर तो request जो fulfillment पर जाती है अगर हमने ये बंद कर देना अगर हमने ये बंद कर दिया तो request server पर नहीं जाएगी यहां पर जो response मौजूद है उसी को लेकर आएगी अच्छा क्यूंकि हमने इसको enable कि अब है fulfillment तो यह वाला response इस्टिल रहेगा ये लेकिन कब आएगा अगर server को response नह क्योंकि यह fallback पर होता है यहां पर हम कोई बहतर response भी से लगा सकते हैं में भी हम कोई ऐसा response लगा दें कि जिससे basic response लगा दें निसाल के दौर पर हम क्या करते हैं default welcome intent में हम यह करते हैं कि उसको greeting के साथ welcome करते हैं ठीक है हम यह निह कहते हैं हाई how may I help you यह नहीं कहते हैं तो यह मैं कर सकता हूं तो दोनों options मौझूद है depending on your scenario के कौन सा बैतर है आप वो लगा सकते हैं मैंने फिलाल इसमें बोला कि भाई server से ही आएगा response तो आएगा ठीक है अच्छा मैंने इसलिए बोला है कि अकर server मेरा fail हो रहा है एक intent में तो सब में fail होगा तो आगे बढ़े सब करी नहीं हो तो मैंने का server सही है ठीक लेकिन आपका server जो हो सम्टाइम जरूरी है हमेशा express सर्वर हो आपका server जो क्या हो सकते है कोई micro service nano service भी हो सकता है कि एक intent को को कोई दूसरी service एक ही सर्वर में सब कुछ होता है लेकिन कुछ जगाओं पर कुछ दूसरी चीज भी हो सकती है तो उस केस में आपके पास ऐसा नहीं होगा एक इंटेंट है तो एक ही सर्वर पर दफा जाता है डिफरेंट एप सो सकती है अगले इंटेंट हमारे पास क्या है new order रहने जो एक इसमें हमने क्या किया हूँ है कुछ training phrases लगाये है context को कुछ नहीं पिंचस्ड किया यह हमने करना है इसमें कुछ training phrases लगाये है Strength Ph Jorge फ्री areakt helpak please send me two large पहली त Unlike तो कल यह लिखते ही निक Lewis as a entity detect कर लिया गया, अगर नहीं detect करता है खुझ से तो हम हाथ से बता देते हैं कि यह यह entity है, अच्छा, two तो जो number है, ठीक है, यह तीनों यह आपर show हो रहा है कि तीनों कौन कौन सी entities है, two जो है वो number है, उसके बाद जो है, अच्छा, system entity है, number में, ठीक है, system dot number integer, अच्छा, उस में भी तीन से चार flavor है, बचो इधर, अच्छा, यहाँ पर text response मैंने लगाया वे, और इसकी fulfillment को enable अभी तक नहीं किया गया, इसका मतलब है अभी तक यही वाला response इसमें आता रहा होगा, तो अब मैं क्या करूँगा, इसको enable कर दोगा, ठीक है, इसको enable करके मैं इसको save कर दो अच्छा, यह वाला intent जब hit होगा, तो इसका मतलब है कि जो भी बात user में बोली है, वो जाके database में save होगी, ठीक है, अच्छा, अगर request जाती है server पे, और fail हो जाती है request, तो हमें user को क्या कहना चाहिए, वो बात में यहां लिखोंगा, सही है, क्या कहना चाहिए, fail to place your order, ठीक ह सही है, यहां पर कोई apology का भी जुमला लगा सकता है, ठीक है, I apologize, my apologies होगा, actually, यहां दो, my apologies, इसको मैं spelling को verify करता हूँ, ठीक है, एक classic तरीका है, spelling को verify करने का, my apologies, I am failed to place your order, ठीक है, और यहां पर अगर मैं, maybe, मैं emoji लगा दूँ, disconnected वाले emoji, मेरे पास क्या आ रहा है, disconnected वाले emoji, अच्छा, नहीं आ रहा है, नहीं आ रहा है, नहीं आ रहा है, नहीं आ रहा है, यहां फरसे है, वैसा वाले emojis, इसमें फिलाल नहीं है, ख्रॉस वाले, ख्रॉस वाले, ख्रॉस वाले लगा देता है, फैल, फैल लिखके सच करता है, तै कि सब आ है, नहीं हा रहा है, ख्रॉस पही हा रहा है, सही है, ऐसे red गलर की एक emoji लगा दी मैंने, लगा सकता हूँ, क्योंकि इमोजी इस वक्त Unicode 2.0 जो है नेया वाला उसके अंदर इमोजी तमाम को शामिल कर दिया गया है तो जहां पे भी टेक्स्ट या टेक्स मैसेज़ेज डिस्प्ले किये जाते हैं वहाँ पे इमोजी भी डिस्प्ले हो जाते हैं इसको अब क्या कर देता हूँ सेफ कर देता हूँ अचाइ अब इसको सेफ करने के बाद अगला काम मेले क्या क्या करन है, मैंने जाके order-place करना मेरा जो ने कुछ इस तरह का हुआ करेगा database तो यहाँ पर नीचे कही schema बना वथा पहले से यह बना वथा schema एक पहले से तो इसको मैंने delete नहीं किया था इसको हमने क्या कर देना है इसको हम order schema करना है ना अमने इसको ठीक है order schema और इसको order model बना दोता है ठीक है जी order model ओर डी आड़ेस ठीक है यह collection का नाम हो गया इसमें हमेशा S लगाना जरूरी है otherwise वो खुद से S लगा देता है अच्छा इसमें तीन चीजे मुझे चाहिए थी ना सही है order का नाम चाहिए था मुझे सही है order name पीजा का size चाहिए था पीजा का flavor चाहिए था मुझे पीजा का जो size है वो तो large और small ऐसे घर के होगा पीजा का flavor है वो भी क्या होगा required होगा और string होगा ठीक है यह तीनों चीजें required रखी है अच्छा जो quantity है वो number होगा और status जो है वो क्या होगा by default in progress होगा सब्सक्राइब है रिक्वाइट की जगए इसमें मैं default रखोंगा क्योंकर default रखने से क्या होता है कि वो खुद ही उसको जो है वो लगा देता है in progress यह default होगा इसका अच्छा in progress के इलावा इसमें क्या कि और हो सकते हैं वो मैं यहीं पर comment करके बता दता हूँ in progress के लावा क्या क्या state हो सकता है इसमें एक तो delivered होगा लेकिन delivered तो last होगा ना अच्छा एक cancelled होगा सभी अगर restaurant ने accept ही नहीं किया तो वो cancel होगा order place जैसे होगा in progress cancel कर दिया तो cancel और अगर cancel ने किया तो क्या accepted accepted या preparation preparation preparing होगा शायब अच्छा in progress जो है वो शुरू में नहीं होगा यह शुरू में होगा अगर accept हो गया तो in progress आएगा accept हो गया तो यह फिर in progress हो जाएगा और in progress के बाद यह delivered होगा that's right मेरे पास यह total चार status होगे जिसमें से pending सबसे पहला status होगा ठीक है अभी असको accept कैसे करेगा जो chef है और वो shop में वो अभी आगे की खान यह order place होने से जा रहा है मेरा database के अच्छा order model करके मैंने आप क्या कर दिया यह मेरा order model इसके उपर जाके मैंने dot create का button दबाना है dot create का method चलाना है सही है order model dot create सही है ऐसे create भी कर सकता हूं और एक दूसरा तरीखा भी यह dot करके होता है new करके होता है वो भी तरीखा है ठीक है अच्छा यह code वगएरा भी हम chat GPT से लिखवा सकते हैं अच्छा लगया chat देख अभी इससे कैसा code लिखवाते हैं लगरदस्त क्योंकि हमारा last बड़ा code वो जाया हुआ था सही है यह इसको देते हैं पूरा schema पूरा schema इसको देते हैं ठीक है here is my schema सही है और आगेगा इसको क्या बलूम है please write code for adding new order in ES6 not just चलो मेरा बाई देखो आप जागो देखो ऐसे करके बता रहा है यह अब बाई एसिंक का वेट वाला code लिखना था क्या लिख दिया यह एसिंक का वेट वाला चाहिए और निया निया मन्जन डूइट विद एसिंक का वेट सेम चीज़ करेगा यह एसिंक का वेट के साथ और विद चाहिए और निया आजू की के वेट रहा है अगया बेट सेंक का वेट का वेट का वेट इसके बाद .save भी इसने call किया रहा .save सब्सक्राइब के पूरा ही copy करोगा ठीक है अब try के अंदर जो है इसकी जो request लगी है वो try के अंदर लगी है अचा हमारा पूरा code ही शायद try में हमारा पूरा code ही ही try में और catch में हम क्या करते हैं इसके अचा है कैच में हमने server error दिया है ठीक है तो खेर चलो एक अलग से try कैच का ब्लोग है वैसे हम आम तोर पर क्या करते है try कैच जहां पर करते हैं ज्यादा request लगारा लगी होती है तो हम पर बड़ा try कैच का ब्लोग लगाते हैं पूरा code उसी में लिखते हैं और उसके catch के अंदर आम एक proper response भेज देते हैं कि I failed to do something or x like that है ने जो भी तो ideally मुझे इसके जो टॉप पर मैंने try catch लगाया है इस पर मुझे यह response नहीं भेजना चाहिए आइडियली मुझे एक ऐसा response भेजना चाहिए जो dialogue flow को समझा है क्योंकि अगर मिसाल के तौर पे अगर मैं बड़े try catch के ब्लोग में अच्छे से लगाता हूं पुर मुझे इस try catch की जरूरत नहीं है इसको अटा दूगा पर मैं फिर अटा किया दूगा यही काम सेम मुझे वह वहां करना पड़ेगा हाँ सभी ऐसे कर लेते हैं नीचे उसको proper response बता देते हैं यह catch में गया है मैं इसके और catch में तो इस तरह से जा रहा है न response ऐसे नहीं करूँगा आप मैं पहले तो error को console करवाऊंगा उसके बाद यह ऐसा वाल response भीज़ूँगा प्रॉपर ठीक है और क्या था यह response.send यह न तस अचा 500 यो भीज रहा है यह यह भी कर सकता हूँगा लेकिन 500 फिलहाल में नहीं भीजना चाहरा हूँगा क्योंकि request आई है proper server में कोई मसला नहीं है तो मैं इसको बोलूँगा के fulfillment message और text में लिखके भीजूँगा के भाई something is wrong in server please try again है न ऐसे वाला ताके क्या होगा देखो अब होगा क्या अब इससे फर्क यह पड़ा कि जब मैं इसको dot save कॉल करूंगा इस dot save में अगर कोई error आगया तो यह किस catch में जाएगा यूर्फ वाले catch में जाएगा अच्छा लेकिन अगर मैं यह करना चाह रहा हूं कि नहीं इस वाले अगर मेरे पास मिसाल के दूरबर दो तीन ऐसे मंजन होते है ठीक है एक यह request अलग लग लग रही है यह request अलग लग लग रही है ठीक है तो मुझे यहाँ पर ट्राइगेश लगाने की जूरुक नहीं है अच्छा यहाँ पर जो यह जो जॉन पीजा लिखाव है न इसकी जगह में जो भी मैंने यूजर से पैरामिटर्स केलेक्ट किये था न वो लगा लूँगा तो पीजा डॉटर नेम नहीं दिया था अच्छा नेम तो मैंने दिया ही नहीं है यह से चलो आजो नेम एट करते है फिर निव ओर्डर में हम कहते हैं कि भाई माई नेम इस जॉन जॉनग को यह पकड़ दिया फ़ॉर इस ने क्या पकड़ा इस ने शिस्टम demon I LoMS को में क्या कर 확진़ यहां से पकड़ोंगा और इसको मैं ले जाँँगा टॉप्पिर्स सबसे पहलरे टॉप्पर नाम कुछे और इसको मैंने लगा दिया रेक्वाइंड और इसके मैं प्रॉंट डिफाइन कर दूंगा क्या May I have your name Please I capital होता है मेशा Please tell me your name for the order Tell me a name to write Tell me a name to associate the order with तहीं लिखाना नहीं है रेजी मेरी कोई अच्छी नहीं है आज कल तो chat GPT से करवा रहा हूं हाँ, लिख के ना कोई passage आगर आपने लिखा है समझ नहीं आ रहा है तो आप बस वो पूरा paragraph दें उसको और लिखें, convert this into formal English या correct grammar mistake या correct accent mistake ठीक है, convert कर देगा वो American Spanish accent में convert कर देगा तो सही करदा काफी तो जितनी खरापती उससे और खराब होने का इसको मैंने save कर दिया अच्छा अब जो ये person जो है ये एक entity तो ये है लेकिन ये person ना plain text नहीं मिलता शायए अभी हम वो देखेंगे कि क्या मिलता है और उसका हम document भी देख लेंगे कि तमाम entities server पे किस तरह से मिलती है वो भी देख लेंगे तो person में न मुझे जहां तक याद पढ़ रहा है एक object मिलता है उसमें दो दो चीज़ें होती है एक first name होता है और एक पता नहीं कुछ और भी होता है सही है US US पता नहीं कुछ होता है अच्छा तो अब इसको save कर दिया मैंने अब इसको hit करते है नाम बता के अच्छा बाकी तो चीज़ें लेगे ने लगाओ ना मैं इसमें दूसरा कहा था params.quantity यह आ गया params.quantity और यह आ गया pizza size सही है pizza size आ गया ठीक है flavor आ गया सही flavor आ गया बस यह name रह गया अभी फिलाल name fix है hardcoded है ठीक है to do अटा देता है उसका अच्छा जी await जो इसमें लगाया तो यह function भी async होना चाहिए हाँ है अभी इसको order को save करेगा और उसके बाद जवाब देगा अच्छा नेम को जो है यहां पर params को print करवाया है तो params dot करके यह जो name था person जो था params dot person इसको भी मैं अलग से print करवा रहा हूं ताकि मुझे exactly लिख जाए कि इस params dot person के अंदर मुझे exactly मिलता गया है क्योंकि उसमें मिलेगा एक object उसमें single plain text नहीं मिलता अच्छा अब इस chatbot को मैं चलाओंगा तो request मेरे webhook में नहीं जाएगी क्योंकि webhook मेरा एक तो चलनी रहा इसको चला लेते हैं सबसे पहले इसको चलाने के लिए npm run dev लिख देते है npm run dev हो गया अच्छा उसके बार क्योंकि यह local host पे चल रहा है dialogue flow cloud में चल रहा है dialogue flow इसको access नहीं कर सकता इसके लिए मैं लिखोंगा ng rock http 5001 सही है अगर मेरा server 5001 पे चल ला है 5001 पे चल ला है 500 तो यह जितनी दफा भी computer को बंद करूंगा न तो यह दुबारा मुझे link करना पड़ेगा ठीक है बट यह सुप development के लिए once आप production में जाओगे तो आप क्या करोगे इस server को आप cyclic पे hariko पे railway पे google app engine पे कहीं भी deploy जहां पे करते हैं वहां पे deploy करोगया वहां से URL मेलेगा वह आपने लगाना production वाला क्योंकि यह तो fulfillment में laptop बंद करूंगा तो यह कान नहीं करना यह सिर्फ development के लिए इसको fulfillment में गाया हम और यह दो पुराना URL पड़ावा यहां पे ऐसी लेकिन यह पुराना URL 404 करेगा exist नहीं करता है तो अब हम क्या करदेंगे इसकी जबाई यह नया URL लगाके और इसको save button दबादेंगे ठीक है आज की date में हमने context को भी cover करना है और rich responses को भी cover करना है कोशिश करेंगे हम आज dialogue flow को पूरा करना है अच्छा अब वापे intent में आ जाता हूँ मेरा webhook यह बला connect हो गय है अभी right now जो चल रहा है server यह connect हो चुग है webhook के तौर पर अच्छा अब हमने क्या करना है कि भाई place new order with name with my name John या Malik लिख देता हूँ अच्छा name के बारे में एक चीज में बताता चलो आपको कि यह जो नाम पकड़ेगा यह सिर्फ पकड़ेगा English नाम सही है क्योंके English language में है chatbot अच्छा कुछ gb name अगरा इसमें मौझूद है अगर मैं यह new order में वापस जाओ न अंदर और इसमें मैं इसमें क्लिक कर देता हूँ system.person तो इसमें ना name अगर मैं करोंगा तो given name है last name है सही है बस यही आ रहा है और एक person अब यह अब यह entities का न वो है पूरा वो एक document बनाव है वहाँ पे वो बताता है कि कौन सी entity में क्या है वो यह बता रहोता है सही है तो वहाँ पे चलके हम देखेंगे वो नेम प्यारा सिर्फ इंग्लिश नेम पकड़ेगा मलीक क्योंके इंग्लिश नेम में भी मलीक होता है तो इसलिए वो पकड़ेगा उर्दु वले नाम अरसलान अली यह सब नाम नहीं पकड़ेगा ठीक है कुछ एक तो शायद पकड़ भी ले लेकिन यह नहीं पकड़ेगा अच्छा अगर आपको कस्टम नाम पकड़वाने हैं उर्दु वाले तो आपको इसके लिए क्या करना होगी एक कस्टम एंटिटी बनानी होगी नेम्स करके या उर्दु नेम्स करके उसमें जितने भी नाम आपके हैं उर्दु के उर्दु में कितने नाम है इसके अगर आपको अगर आपको आजये ना तो आप अंगरेजी में बात कर सकते हैं जेनरल जो हम यहां पर जो मैं बैटके बात कर रहा हूँ यह इतनी बात करने के लिए न अगरेजी में 20,000 words आने चाहिए, जो आम तरबे डिक्शनरी में होते है 20,000 words, तो जाहिरे नाम जो है उर्दू में वो लिमिटेड है, और इंटरनेट पे बहुत सारी जगाओं पे इन नामों की लिस्ट मौझूद है, ठीक है, उर्दू नेम, अरबिक नेम, हिंदी नेम्स की लिस्ट मौझ होते हैं, बलके चैट GPT से बोलते हैं, गिव मी, 1000, मोस्ट कमन, पाकिस्तानी, सही है, गिवन नेम्स, सही है, गिवन नेम का मतलब होता है कि जो नाम दिया जाता है, एक होता है लास्ट नेम, वो गिवन नेम नेम होता है, लास्ट नेम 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 होता है, लास्ट नेम नेम इसको भी थोड़ा मैं डिफरेंट जरीखे से बोलूँगा तो यह देगा इसको मैं बोलूँगा बच्चा में का लिस्ट पहली बात तो इसको नहा चैट शुरू करना पड़ेगा क्योंकि उस चैट में मैंने पहले कोडिंग कर वारी उससे तो वह एक सैट कर लेका शुरू म अब उसको मैं बोलूँगा ना तो इसको मॉस प्रॉबभली समे मैं सेम चीज लिख लिखूंगा ही करते हैं में अब यह देखते हैं अचा इसमें भी सॉरी कर लिया अब यह मिससे करवाते हैं जबर्दस्ती करनी बड़ती है ओना में क्लिस्ट अभी मैं केरो आँ गिव मी मैं गाओंगा में का लिस्ट अभी इसके शुरू में पता चलिया कि लिस्ट बनानी है चलो वन हंड्रेड जो पाकिस्तानी गिवन नेम्स चलो वही अभी मोस्त कॉमन में उसको अशुरू आगे ना लाइन पर यह लिस्ट ऑफ वन हंड्रेड ऑफ दा नोस्त कॉमन पाकिस्तानी गिवन नेम्स आगे विल्कुल सीधा लाइन पर अभी अब यह ब्राना शुरू कि लिए जल्दी कर रहा है बहुत ताइम अगा रहा है बस आप इससे अब लिस्ट बनवाओ 100-100-100-400-500 करके आप लिस्ट बनवाओ जितने भी बनाता है यह ठीक है तो यह लिमिट होगी कोई 24-5000 इससे जादा थोड़ी हों गया इससे जादा है तो इसमें मैक्सिमम नंबर फिफ्टी थाउजन है तो फिफ्टी थाउजन तक भी अगर ने मेरा उर्दू के तो आप उसमें सीधा उड़ाएकर डाल सकते हैं इंपोर्ट एक्सपोर्ट है उसके अंदर ऑप्शन है बिल्कुल यहां पर जाओगे न एंटि इसमें मैं गया और यह जो पीजा फ्लेवर्स है न देखो इसको मैं डाउनलोड करूँगा यहां से अप्लोड का बटन तो मैं इसको डाउनलोड करूँगा तो एक फाइल आ जाईगी परे बास जेसन चीएसवी दोनों पूछ रहें चीएसवी ज्यादा बहतर रहता है कु तो मैं इस वक्त सीएसवी में खोलता हूं फिलाल के लिए सीएसवी में खोला मैंने और यह देखो ऑटमाटिकली एक्सल पर इसने बोला कि खुल जाएगा क्लिक मारा मैंने एक्सल पर खोलूंगा चेंजेस करूंगा जेसन में या कहीं से भी कोई नाम मुझे मिलता है वो लाके इदर पेस्ट मारूंगा वापिस उसको अप्लोड करूंगा अप्लोड देगा सही है एक्सल में खुल गया अभी एक्सल में खुल गया अच्छा अब मैं यहां से आता हूं यह चैट जीपीटी ने मुझे नाम बता दिये अभी तक लिखी रह बसे है चलो जो लिख इसने वो भूरते हैं ठीक है 30 नेम इससे ले ले लेता है 30 नेम भी बहुत होते हैं तो मैं क्या करूंगा यह 30 नेम यह इदर आ गया और इसके सनोनियम जा गया सब कॉमा डल के जतना अरदी लिखते रहे ठीक है वो सनोनियम लिखने के जाहरा थोड़ी मेहनत करनी होगी ताकि आप भी यूज करें बाद में कोई और भी यूज करें हर नाम का सनोनियम वैसे अली है इसका कोई सनोनियम नहीं होता ठीक है जैसे इंजमाम में बहुत सारे लोग आई एंजेट के साथ आई लिखते हैं इंजीमाम तो आप वो सनोनियम में डालेंगे के एक्च्वल लेकिन कुछ लोग आई एंजेट आई करके लिखते हैं तो ऐसे करके इसी तरह दानिश है या फरहान है इसका अगर कोई सनोनियम होता है ठीक है जैसे कशफ को शायद कोई काशू बोल रहा हो मेभी सही है या कोई अब इसमें कोई ऐसा नाम इसमें लिखा नहीं है हाफिज Ughlaam, Fizza, Fatma, Farhan, Bilal को जैसे कोई Bilu बोलते हैं, Bilu इस ताद, Bilu पाजी, तो ऐसे करके जो भी जिन नामों के सनोनियम बनते हैं, जो लोग सनोनियम बोलते हैं, बिल्लू की तीन चारा लग लग स्पेलिंग है वो सारी आपने लिख दी तो बन गिया सनोनियम तो यह 50,000 तक सनोनियम है तो अगर आपको कभी उर्दू नाम या हिंदी नाम या किसी ऐसे लेंग्वेज का नाम जो सपोर्ट नहीं करता वो बनाना है तो आप ऐसे बनाएंगे अचा, उनका जो सिस्टम एंटिटी है उस में क्या है यही है उनोंने इंगलिश के सारे नाम कठे किया लगा दिये लाइन से लायन से सनोनियम उसके बनते हैं जिनके उसके सनोनियम सनोनियम तो नहीं होंगे खärओ ऑफिशल में सनोनियम क्यों हो गार बिलू शलू को यह most common नाम लिखे हैं सारे वैल आप सर्च मारोगे न के all पाकिस्तानी given names जेसन सही है यह आ गया अचा यह तो github यह तो यह आ गया विकिपीडिया का डॉक्यमेंट आ गया दिए अबबास, अली, अब्दुल, अब्दुल्ला नहीं यह तो कुछ और है नहीं कुछ और है अचा पाकिस्तानी नहीं इंग्लिश नेम करते हैं वो उसका डेटा जयदा होगा, इंटरनेट की होगा अचा रैंडम नेम्स, फस्तनेम्स.json यह यह आ गया, किसी ने बना के डाला है यह फस्तनेम की लिस्ट है यह कितने इसमें 9000 नेम्स है 9000 में एक्चुली 4 यह 5000 होगी क्योंकि इस मैसल में एक लाइन वो भी है तीन लाइनों में एक नाम है नहीं, दो लाइनों में एक नाम है तो 9000 को अधा गर लो 10,000 एक्चुली यह 8 है तो 5000 नेम काइंड़ इसमें मौझूद है 53 KB का डॉक्यमेंट है तो 5000 नेम में आप समझें सारे नाम आगए English के सही है, इसको जासट आपने जाना वो डालना है उसमें CSV में बस वो पंदर होगी है अच्छा इसने जो है वो अच्छा यह जो है कोई बंदा है देखो इसने एक और repository बनाई वे Names.json यह भी इसकी repository देखता है Names.json एक और भी इसने बनाई भी है आर्काइफ कर दी इसना Random Names यह कुछ इसने किया है कुछ गडबड इसने बनाई है बता नी क्या अच्छा एक library भी है एक NPM की library भी है मुझे याद पढ़ रहा है मैंने एक दफा शायद यूस की थी वह English name सारे उसके अंदर होते हैं अस library में ठीक है वह library करके आप बोलते हैं न mail और name और इतने character का mail name चाहिए उतने character का mail name बना के देता है ऐसा कुछ करके है Names of json data English first name data set यह लोगी English first name data set आ गया कहाँ पे data.world यह kegle type की कोई website उस पे आ गया ठीक है excel sheet आ गई English given female और English given male यह दोनों आ गई view file में यह sign up करने कह रहा है तो भाराल यह data set इस तरह के जो है मार्केट में मौजूर है इसका जो size है वह देख लो किया है 246 के भी है डाउनलोड करने यह नहीं दे रहा है करा है join करो तो मैं फिलहाल के लिए इसको join नहीं करूंगा लेकिन यहां पे इनोंने mention किया यह license public है और shared with everyone है publicly shared data वो just sign up इसली कह रहा है कि चलो इसी भाने एक user आगए तो kegal वगरे पे इदर उदर English name के अर्दू name के data set मौजूद होंगे तो वहां से आप easily उठाके custom entity बनाएंगे और good to go चलो बई, swap पूरे कर दीए इसमें अब इसको 1000 के काम पे लगाता है बस लगा रहेगा पीछे यह होता रहेगा हम अपना काम करते रहेंगे यह नाम डूरूरूर के लाता रहेगा चलो 1000 अच्छा list of all most common अटा दोते हैं make a list of all Pakistani given names चल मेरा भी लग जगाम गर अच्छा यह ना रीफ्रेश करना पाता है यह थोड़े देर इसको ना थोड़ी देर में यह गड़ड़ा आ जाता है ठीक है वो कह रहा है भाई मुझा सारे नाम का access नहीं है लेकिन चलो यह लो एश करो पॉपुलर ले लो पॉपुलर फीमेल नेम ले लो यह दस पही थंड़ा हुगी है यह चलो अल हटा रता है पर इसमें 1,000 हो 1,000 जा 1,000 ले रहा है 1,000 ले रहा है क्यों है I am sorry 50-50 अच्छा 50 पह आए नेगोशियेट कर पाया है और देगो 50-50 ले लो नहीं 1,000 ही देगे 1,000 make a list of 1,000 most popular पाकिस्तानी नेपस 1,000 के काम पे इसको जाज लगा के रहें I am sorry I am sorry 1,000 ने लिख रहा ना चलो 500 पह तो लगा है 990 990 प्लीज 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 से करेगा नहीं लिमिटेशन के सलम उन्होंने बहुत लगाई चलो 500 के काम नहीं 500 पह तो उन्हें लगा दिया इसको चलो करते रहूं हम जा रहे है थोड़ी देर में आएंगे चायशाए नहीं तो custom entity कम करके अच्छा यह system entity देख लो यहां पर इन्होंने यह भी बताई भी है कि जो जो हम use कर रहे system.person वगरा वो यहां पर एक list आ रही है तो हम आजाते हैं वापिस अपने server पर हमारा इधर code चाहिए मुझे इधर as well अब हम इसको hit करते हैं यहां से okay अच्छा मैंने नाम इसको भी दबताया ना सिर्फ अच्छा यह पता है क्या अगर मैंने एक conversation start किया और बीच मैंने छोड़ दिया उसको वो पांच मिनट तक याद रखता है उसके बाद याद नहीं अभी नहीं है नाम मेरा बूल चुका है यह मैंने नाम बताया था ना my name is Malik वो भूल चुका है तो अब इससे में बोलता हूँ place order तो यह मुझसे नाम दुबारा बुछेगा most probably it won't be long please wait five minute more place order बोला है अच्छा यह place order में ना check order status को पकड़ रहा है अब हमने को training phrases में कोई गड़बड़ कर दिए check order status पर चलते है I am waiting where is my order ठीक है अच्छा place तो इसमें मैंने लिखा वह कहींपर तो इसका मतला मैं place फिर वहां लिख देता हूँ जाके new order पर place order ठीक है ताके मैंने यहापर place का वरणड़ मैंने use नहीं किया तो वो detect नहीं कर पा रहा है अच्छा AI की जितनी game है NLP की खास तोर पर है वो सारी चलती यह words पर यह जब detect intent कैसे चलता है detect intent ऐसे चलता है जितने भी बेने training phrases दी है वो क्या करता है उसके जुम्ला नहीं है अच्छा यह मैं आपको chat GPT का भी यही case है वो आप जो जुम्ला आपने training phrases में दी है न यह वाला यह जुम्ला नहीं है उसके लिए यह एक token है यह पीस ओफ information है और उसको नहीं बता कि यह क्या है यह क्या करता है इन सारे word को नहीं ऐसे line से सीधा कर देगा place, given, my name John को नहीं करेगा क्योंकि John entity है उसको bracket में रखेगा कि यहां कुछ आएगा given, I, like, would, have, pizza यह सबको सीधा करते वाई behind the scene नहीं करता है फिर क्या करेगा उन सीधे हो गया न वो उससे अब जुम्ले construct करेगा अब जितनी मैंने मिसाल के दूर पंदरा example दी है अब इस पंदरा example में बनते हैं 200 words 200 words मैंने example में दे दी अब उस 200 words है न वो 300, 400, 500 जुम्ले generate कर देगा सही है अच्छा यह तो detect किया जा सकता है कि कौन सा जुम्ले इसमें से grammatically correct है तो वह 300 ऐसे जुम्ले create करेगा जो grammatically correct होगे generate तो और भी करेगा लिए उसको discard कर देगा कि यह correct नहीं है randomly इसी generate मारेगा और check करेगा कि कौन सा grammatically correct है उसको रख लेगा बाकि बढ़ा लेगा तो यह इस तरह से पीछे training करता है अच्छा इसका मतलब है कि place अगर शामिल नहीं है तो place उस किसी जुमले में place नहीं होगा जो order new order करने के लिए जो बंदा जुम्ला बोलेगा उस प्लेस का word नहीं होगा अच्छा place तो है नहीं तो बचा सिर्फ order अब order इसमें भी ए उसमें भी ए दोनों में समझझेर हो अच्छा अब दोनों में तो ये क्या करेगा दोनों में तो ये करेगा कि उपर से शुरू करेगा जो पहले एट हो गया हो है तो आप देखो उपर order status पहले था समझ रहे हो? कोई एक word अगर मिला है सिर्फ एक ही word मिला है दो intent में मौझूद है तो वो जो पहले होगा ने intent sequence में उस पे चला गएगा समझाए क्यों पकड़ा था इसने place order तो अब हमें क्या करना है कि place order या new order या ऐसे ये जितने भी possible words है हमें वो words अपने training में शामिल रणने है सारे words शामिल नहीं कर सकते है पॉसिबल नहीं है ये लेकिन इसमें यहां पर हिस्टरी करके चीज आ रही हो थी यह वाली अब इससे दो जितनी भी बात चीद हुई है यहां पर सारी list आ रही है ठीक है 19 February को मैंने conversation की है जिसमें पांच तर्न टॉकिंग होई है ना पांच दफा तर्न टॉकिंग होई है 19 February फिर टुडे जो है वो यह प्लेस ओर्डर किया दो बात बोलके खता हूँ तो यह कोलते है 19 February को जो तेरा तेरा टर्न टॉकिंग होई है इसको खोलते है यह खोला देखो इसने बता है बंदे ने बोला था हाई यूजर ने बोला था एजेंट ने बोला था यह अब यह यहां पर वो नी आ रहा थी हाँ देखो सम्थिंग वेंट रॉंग आ रहा है ना सरवर अब जैसे अभी तो इसमें हाय खिलावा कुछ बोला ही नहीं है और मिसाल के दर पे बंदे ने बोला था प्लेस ओर तो यहां पर वो घलत इंट उसने क्लिक करूँ गार यहां से क्लिक करूं तो इस तरह से की इंप्रू까요? होगी हर थोड़े अर्से के बार यह तो कॉंटेक्स में कवर हो गई है तो आप कहारे ने मुझे याद दिलाना कॉंटेक्स में बहुत अच्छी एक्जामपल बन सकती है कॉंटेक्स जब मैं पढ़ाओंगा तो मुझे यह बात दिलाना यही बना देंगे तो तुम कहरे हो ना कि इन्हों ने यह बताया अगर किसी को बात समझ नहीं आयो इन्हों ने बोला है कि मेरे पास है कि रेस्टोरंट का मैं बना रहा हूं उसमें मैन्यू के अंदर डिविज नहीं हो बताया मैं के भाइब के सिख कबाब यह और तंदूरी चिकन है तूर तंदूरी कबाब इजल जाता है तो उन्हीं पर डिव दो जब जब ले का पर बीजा है नहीं है अग तो यह कॉन्दूरी बोलता है ना तो पीजा को नह पकड़ द़ए बनी चोंसी आप झाली कर दो कि मुझा पीजा के लाई ? यह तो पिर इंतेंट के जो ट्रेनिंग फ्रेज निस गोई निशू हो सकता है मैद तो दोनों में है , पीजा ऑफर्का है वह ज्युव पर अब जा वहां कि नहीं आपको बनाते हैं जो CXL, उसमें उन्होंने ये वाले भी चीज़ की है कि अगर दो इंटेंट के ट्रेनिंग फ्रेज़ एक्जेक्ट मैच होगा है तो एरर भी देता है बताता है लेकिन अभी को रड़ी नहीं है तो उसको मिसली नहीं पड़ रहे हैं अभी बेसिक कॉंसेट सारे उसमें भी है तो इस तरह की कुछ चीज़ें अडिशनल है उसमें जो निया वाले है उसको V3 कहते है या Dialogflow CX, Customer Experience उसमें क्या है हर इंटेंट के लास्ट में एक वो बनावा एक डबा है अब हर इंटेंट का अलग fulfillment है जरूरत नहीं है इसकी मेरे case में मुझे जरूरत नहीं है मैं सब में इसमें की लगा हूं लेकिन possibility उसमें पढ़ा दी है अचा इसमें एक limitation और भी है कि अगर request जाती है na server पे तो पांच second तक अगर server कोई जवाब नहीं दे पाता है कभी कभी तो ने database में time ज्यादा लगिया तो पांच second के बाद वो खुद वापस आएगा और आके दर बोलेगा बोलेगा server से मुझे कुछ नहीं मिला इसको पांच second को में कम नहीं कर सकता ज्यादा नहीं कर सकता इस वने में उसके अंदर कम ज्यादा कर सकता हूं जो नेया वने समझ रहे हो तो functionality में कोई फर्फ नहीं आया algorithm वही है सिर्फ उपर से उसमें garnishing थोड़ी ज्यादा है कुछ तो यह हम अच्छे से पढ़ देंगे तो वह automatically तुम्हें समझ रहे हैं तो वेल अच्छा अभी यह दोस्त बता कर गयें के नमास का टाइम होगे है तो अच्छा अभी तक हमने वैसे क्या पढ़ दिया है हमने यह order place करने वाला code लिख लिया है और फिर हम यह नाम की detail में चल और जल्दी से इसको हिट करते हैं वहाँ पे नाम पहुंचेगा वहाँ पे console करा के देखेंगे क्या आ रहे हैं और फिर मैं I have your name लिखना भूल गया है मैं सिर्फ प्लीज लिखाना है can I have your please यह मेरी mistake है मैंने response बलत लिखा है मैंने का कि my name is john ठीक है अच्छा एक बार अगर मैंने जॉन बोल दिया अगर मैं दुबारा बोलता हूं कि जॉन क्या last name बता हूं कोई English जॉन स्मित सही है तो यह उसी को एट चेंज भी कर देता है ठीक है जॉन स्मित अब यह पकड़ावा होगा है ठीक है जॉन विक भी तो है अच्छा तो यह कुछ रहा है है कि अगर इसे बोल रहा है तो अब जॉन स्मित सिर्फ जान पहरे बोल दिया तो अब ओलेगा ओके जल्दी से नाम इसका लगा भी देते है ने प्रॉंक्त में वह बलत कर दिया ना जो उसको सही कर लेते हैं कहां कि यह order new, यह prompt में मैंने दो दो बलतियां की विए एक साथ, इसको prompt में मैं गया है, और your name यहां पे मैंने लगा नाम को लिए हूँ, your name प्लीज, यह एक मैंने correction कर दी यहां पे, और दूसरा किया है, अगला जो quantity पूछे गा रही है, अब quantity में, मैंने का, okay John, ठीक है, person, dot, बस person लगा दे, ओ, क्या किया अब नहीं है, person, अब देखते हैं, यह person पकड़ता है, यह dot original, क्योंकि person is an object, तो dot करके मुझे लगाना पड़ेगा शायद, ठीक है, last में में एक और लगा देता हूँ, अचा, कुछ मैंने देखों, यहां पर person के साथ दिये, कुछ बगार person की भी देती है, क्योंकि जरूरी नहीं है, कि मैं हर दभा उसका नामी हूँ, मैं how many भी पूछ सकता हूँ, just, how many pizza वल के शायद बैतर रहेगा, ठीक है, अब मैं बोलूँगा कि जॉन, please tell me, how many pizza would you like to have, है न, ऐसे गरके मैं अच्छा सा prompt बना के close कर दिया, save का बटन दबा दिया, ठीक है, इसको, अच्छा, इसको मुझे शुरू से चला रहा है, मैं क्या करूँगा, reset context, reset context का मतलने है, कि जो कुछ भी मैंने बोला है, भी उसको भूल जो, शुरू से, मैंने high बोला है, इसको, good night, इसको पता है, मेरा time zone, good night बोल रहा है, सही है, और मैंने कहा कि भाई, place and order may I have your name please, I am John, okay John, how many pizza would you like to have, मैंने कहा कि नहीं, John Smith, ठीक है, okay John Smith, please tell me, how many pizza would you like to have, मैंने कहा 3, ठीक है, large, और मैंने कहा कि भाई, cheese, ठीक है, you said 3 large pizza, cheese, this, this, ठीक है, और ये जिस server से हमने reply भी जाता न, ये वो, अभी तक वैसा ही है server पर, अच्छा, तो server पर चलके देखते है, request आई होगी, obviously, database में save भी होगी, ठीक है, new order added, ये लिखा वार है, और, जो मैंने यहाँ पर console करवाया था, collected parameters में, है न, देखो ऐ ऐसे ये collected parameters मेंने console कर आया थे, फिर मैंने dot person को अलग से console कर आया था, तो देखो मुझे dot name करके, इसमें जो रहे है, ये john smith मिल रहा है, सभी है, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर आके, इसको dot name लगाना पड़ेगा, मैंने का कि params dot person dot name, ऐसे करके मुझे यहाँ तो ये name फिर ये वाला, और अपरली पकड़ने लग जाएगा, ठीक है, database में हमें जाके आप देखना पड़ेगा, कि वो data save हुआ है, नहीं हुआ, ठीक है, और फिर हम क्या करेंगे, most probably छुटी सी UI होगी, front end की, जो kitchen के लिए तायार हो रही होगी, यह kitchen में भी एक chatbot हो सकता मैं नहीं, मैंने वीडियो बता दी थी, मैंने काता हो देख लेना, ठीक है, तो socket आयो से real time में कैसे chat application मनती है, वो kitchen के अंदर एक चल रहा होगा, UI, उस में real time में वो जैसी यहा से place होगा, उदर pop up आजाएगा, पुर्थ करें, कि वहाँ से बटन दबायागा, उसका status चेंज नहीं था कि order पहुंच गया है कि नहीं पहुंच गया, तो हम database में जाएगे कैसे देखेंगे, ये वाला URL, अचा स्क्रीन नहीं याईगी, कि इसरु बातो ये उसका चेंज्च पर मॉँतिक टी प्ति भी कंपास बहेकि सक्के हम पीचेंजी भी मॉपर लगाता है, आक है, प्रोबो मॉंगो असल में नाम उसका पहला नाम है पराणा है अब वो रोबो 3D हो गया है निया नाम उसका अच्छा क्योंकि मैंने यही एक बनाया वै डेटाबेस इसको बहुत सारे डिफरेंट प्रोजेक्स में यूज करता हूँ तो इसमें यह अलग से इतने सारे क्लेक्शन है ना यह टेक्स और प्रोड़क्स और फोटो यह इसलिए आ रहे हैं तरह सारे क्योंकि एक ही डेटाबेस है उसको मैं कई जगा पर यूज कर रहा हूँ तो यहां पर यह मेरा एक और रहा है इस वक्त राइट नौ अच्छा इसमें जॉन्स पीजा क्यों लिखा वार है अच्छा उस वक्त मैंने वह हार्ड कोड़ लगाया था तो यह सेकंड वार उसमें गया नहीं है इसने तो बोला कि सेव्ड हो गया अच्छा चेंज करने के बाद मैंने उसको हिट नहीं किया भी इसलिए जो हो वही वाला आ रहा है तो फैल इसको मैं कर देता हूं डिलीट सही है डिलीट अब यहां से आके मैं क्या करूंगा एक दब और इसको हिट करता हूं मैं कहता हूं प्लेस एन और्डर त्री लार्ज पीजा तो मैंने दो अभी एक साथ दी है अच्छा वर्ट फ्लेवर तो इसने थ्री और लार्ज दोनों को समझ आगे वर्ट फ्लेवर मैंने का भई तिक्का फ्लेवर ठीक है यूसेट थ्री तिक्का लार्ज प्लेवर जो भी रिप्लाई क्लेवर वेभुक और यहां पर यह लिखवा गया कि डेटा जो वो सेव हो चुका है डेटाबेस में अच्छा इसके बद जो रिस्पॉन्स हमें करना थ थोड़ा अच्छे तरीके से करना था था मॉस्ट प्रबबली हम और नमबर एक जेनरेट करते हैं में भी अगर दो लार जी किसमाल हम यह ने नहीं किया अभी तक हम यह ने नहीं किया अच्छा इसके होगा मैं वह बता देता हूं कि कैसे हो गए हम तिर उसको ना जो एरे ब करता दी अभी करता है अभी करता है तर दो हम अब नई असल में धो यह थो आप कॉंटेटेट जादा उजाएगा चैट बॉर्ट में फोशिश करते हैं सिंपल रखा मिसाल के तौर पे मैंने बोला है कि एक लार्ज और दो स्मॉल अभ अब फ्लेवर भी में बता रहा हूं तो अब लार्च का फ्लेवर बता रहा हूं या स्मॉल लेगा बता रहा हूं तो यह नहीं करना है सब्सक्राइब करना हुए कि काड़ यह है तो ट्रफिड वर्ट टेक्स बेस की बात हो रही है अब टेक्स बेस में बात कर लो कि तर वाते हो गए इसका तर उपर था ठाइख है कि दो वाते हो हैं इसके अंदरना नमबर एक बात ही हो गई कि जो साइस है अगर गटीन की पीजा गोला तो मैं था इस जो गडिदा जो यह वो तीन histories अलग इलग बताओ बता हूं एक तरीखा यह हो सकता है इसको collect करने का दूसरा तरीखा यह हो सकता है कि मैं जब वो बोले ना कि 3 3 मैंने बोल दिया कि How many pizza would you like to have? मैंने का 3 अब मैं उससे पूछूँगा कि what are the sizes तो उसने बोले कि 2 small 1 large तो ये 2 small 1 large तो मैं समझ जोँगा ये मैं कैसे समझूँगा ये बता देता हो मैंना ये जो sizes है ना ये वले इसको मैं लगाऊंगा is list पर check लगाऊंगा तो अब क्या होगा कि मैंने ये बोला कि ये size ये array होगा एक नहीं होगा अच्छा ये अब मुझे मिलेगा array में ऐसे ही हूँ अगर मैं बोलूंगा ना कि size पूचा मैंने बोला है small तो small मुझे इस server पर कैसे मिलेगा ऐसे array और array में एक ही index होगा small string सही है ऐसे मिलेगा अच्छा अगर मैंने बोला कि 2 small और 1 large तो वो 2 और 1 को छोड़ देगा 2 और 1 उसको समझनी आए यह हो सकता है पुराने वाले से छेड़ चाड़ करने लग जाए वो quantity को छेड़ दे क्योंके quantity अगर एक entity वो बता चुका हो दोबारा बोलता हो तो उसको छेड़ देता है पुराने वाले तो हो सकता है वह 1 और 2 में किसी एक को entity में भरदे हो जाए और पीजा का जो फ्लेवर ओ साइज जो होगा ना उस में मुझे पिर मिलेगा दो एक मिलेगा एक मिलेगा लार्ज एरे में मिलेगा दो होगी समझ रहो तो यह ना इससे गड़बड होई यह काम नहीं करना है आम तोर पे क्यूंके यह परस्टनल अससिस्टेंट है इससे जो हम अडर ले रहे होंगे दो चर्फ झाय पाट का जो शुरू से मुक्सद हमने समझहा दो किशीजों को कूई करने के इला कि काम आयगा और उसमें जल्दी से कौई काम करने जैसा मै नहीं अलार्ज चेट करने की ग्सेंपल से मैंदेता है कि भी से अलारम फुर थी मिलेट्स आफ्टर फॉम नाओ, यह निए से अलारम आफ्टर सिक्स आर्स फ्रॉम नाओ, सोते भी रात को मैं अक्सर लगाता हूं, कि रात दो बजने ती बजने, छे गंटिक नीन देनी हो, छे आवर के बाद का बोला के बाराम लादा, तो लगा द मारेगा बग आएंगे, चैट बॉर्ट में, तो चैट बॉर्ट में आपने कोशिश करना है कि वन लाइनर हो गई, कि थ्री लार्ज फजीता विजर, अच्छा, अब जो यह वाला प्रॉब्लम है, तो इसका ultimate solution फिर होगा क्या, ultimate solution यह होगा कि repeat my last order, तो इंट्रों के अंदर last order में आपका repeat कर देती है, उसमें जो कुछ था, वो replicate हो जाएगा, समझ रहे होगा, अगर कोई खास तरह का पीजर उसने order किया है, तो वो replicate हो जाएगा, ठीक है, अच्छा, यह मैं यह कर सकता हूँ feature, कि जब वो order place करूँ ना मैं, तो place order from history, बुलू, ऐसे, place order from history का एक intent और और वेलकम मैं बताऊंगा भी, कि यहर, you can reorder any of your previous orders, तो जब वो बोले ना, कि री-order from my previous orders, तो उसको क्या करें, डेटाबेस से लाए, जितने भी पुराने order है, उसको उठा के लाए, जुमले में convert करें, कि भाई, your most recent order is this, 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 with a drink, with a coffee, with a this, with a this, जुमले में convert करें, ठीक है अच्छा, वो बोले कि भाई, अब ये number one हो गया, अच्छा, would you like to repeat this order, or you want me to read your next order, अब वो एक एक करके ऐसे पीछे जाता जाएगा, पीछे जाता जाएगा, अच्छा, ये भी मैं कर सकता हूँ, कि order number से करा दो, अगर बंदे को ये पता है, कि मैंने फला दिन जो order किया था उसने mobile app खोली, ऐसे यू यू कर रहा था, वहाँ पर order number दिख गया, उसको कि अच्छा, ये order number तो वो place order using order number का एक intent बना दूगा, बट ये शाइद मेक सेंस नी होगा, क्योंकि अगर mobile खोली लिया उसने, तो reorder का button वहीं पर होगा, वो click कर देगा, reorder खुदी हो जाएगा, स वन लाइनर जो है अभी फिलहाल भी बना रहे है, लेकिन ये मने आपको बता दिया, array हो गया, अच्छा, इसी तरह flavor में भी array हो सकता है, ठीक है, flavor दो तीन भी होता है, मैंने का भी तिकता फाहिता, तो दो flavor है, सभी अच्छा, अगर इसमें तीन चार flavor बोल दिये, छे flavor बोल हो है, लेकिन वो कैसे पलट के बताएंगे, वो अभी तक मैंने discuss नहीं किया, तो अभी फिलहाल इसमें सही है, अच्छा, वो हम कैसे करेंगे, वो हम ऐसे करेंगे, कि हर slot collect करने के बार, वो webhook पे जाएगा, और उस slot को validate करेगा, कि हाँ ये सही data आया है कि नहीं आया है, वो वो उतना मिल जाएगा, सरवर पे, उसके नहीं जाएगा, हम उतने वो चेक करेंगे, अच्छा, ये गलत तो नहीं देती है, मैं वापिस उसको जवाब दूँगा, कि यार आपने तीन फ्लेवर जो बताएं हैं, यो कैन आउनली, से टू फ्लेवर अट मैक्सिमुम, तो प् आलिया तो और इसको हम यूस करेंगे देखना चाहरे थे, तो यूसेट 3 का दिस दिस दिस, ये सरवर पे कर दिया है, उनने या और और करना है, हिट किया है, हाँ या आगया, मलीक, और लार्ज हो गया, और तिकका फ्लेवर, ये एडिट मॉड बे चला गया, सही है, कॉंट चेक स्टेटस फ माई और, है न, वड़ इस देटस फ माई और, आजो, ये मैनस मैनस वी जो हैना है, ये वर्जन है, कि इस स्पैसिफिक दॉक्यमेंट को अगर मैं अपडेट करता हूना, ये वन हो जाएगा, फिर 2 करूंगा तो ये 2 हो जाएगा, जितनी बार में इसको मली MongoDB का अपना एक फीचर है, अब ये कैसे इसको यूज कर सकता है, ये MongoDB स्पैसिफिक चीज है, इसका चैटबॉट से तालुग नहीं है, तो इसको अलग से स्टडी कर लेना, कि वो क्या करते है, अच्छा, तो ये new order वाले को तरह मैं ये response सही कर दूँ, इसको अटा देता ठीक है, अब plug का function हमने discuss कर लिया था, कि अगर हमें 2 या 3 चार variation बनाने हो इस जुमले के, तो मैं वो कैसे बनाऊंगा, plug के function से बनाऊंगा, जो हमने welcome intent में use किया है, plug का function, ये 4 देंगे, अब एक उसमें से plug कर ला लेंगे, तो फिल हाल के लिए मेरा भी एक ही response होगा, fix, ठी तो ये हो किया, अब मैं जो न, check status वाला काम करने है, तो मैं क्या करूंगा, इसी new order को मैंने कर लिया replicate, और इसका नाम मैं change कर दूँगा, check status, check status, यहां नहीं बनाया बना, मैंने intent उदर बना गया, अच्छा देख लेता हूं, सही कह रहे है, उसी के नाम से बनेगा न, ये त check order status, ठीक है, अच्छा, इसमें क्या होगा, कि just मैं user से यह पूछूंगा, कि, अच्छा, हमारे case में user किसी ने किसी web application से बात कर रहा होगा, तो वहां से उसके पास क्या रहा होगा, जाहरा वो request की body में पूरा JWT का token जा रहा होगा, या उसका email जा रहा होगा, जो login है, तो हम उसके account से हम कर रहे होगे, लेकिन अभी के case में हम क्या करेंगे, हम assume करेंगे एक ही user है, और एक ही account, तो just user बोलेगा कि भाई, where is my order, या what is the status of my order, और हमें last कर एक order है, वो निकालूँगा, और बता दूँगा कि यह status है, ठीक है, या मैं यह कर सकता हूँ, कि अगर मिसाल कि अगर दो तीन order उसने लगाए है, पेंडिंग में, तो कोई ऐसी logic लिखेंगे हैं कि latest जितने पेंडिंग वाल है, वो सारे की में उठादो, और उसको बता दो, क्योंकि अगर दो अगर order लगाए है, तो latest उठाएंगे तो उसरे एक आएगा, तो कोई ऐसी logic बनानी पास्क में अगर पैंडिंग तीन-चार है ने लाहिन सा तो सारे उठाएंगे है, और अगर delivered है तो सिर्फ एक उठाएंगे, और लेटेस्ट उठाएंगे, और इसके अदर में एक रिस्पॉंस लगा दूँगा, क्योंकि बाई, प्लीस ट्राएंगे, और सेफ कर दूँगे तो यहां तक काम मेरा खतम हो गया, फुल्फिल्मेंट से जाके मैं क्या कर दूँगा, इसको इनेबल कर दूँगा, अचा इस वाले इंटेंट के अंदर क्योंकि कोई पैरामिटर मैंने क्लेक्ट नहीं किया है, तो इसकी वजह से जैसे ही मैं बोलूँगा, तो वैसी डाइ खीक है, अचा, अगेन मुझे यहां पर क्या लिखना है, मुझे यहां पर लगाना है वो, get करने की कोईरी लगानी है, तो अगेन हम कोड लिखना है, क्या करने का कोड लिखना है, order get करने का कोड लिखना है, सही है, आजो, chat GPT से यह कोड लिखवाते है, new name, सही है, आजो, म my mongodb schema सही है और मैं last minute क्या रिखूंगा ठीक है not js es6 code for getting code to get all latest pending order साही है यह model आगया ठीक है वो find one quality query है वो यह find वाली query जो है वो लिख रहा है इस्टेटास पेंडिंग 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 सॉर्ट क्रियेटेड और माइनस वन आगये अच्छा एक चीज मैंने इसमें शामिल नहीं ही इस बात में मैंने इसको सिर्फ यह बुला है के all latest pending order or one finished also get one latest if no pending order क्या के रादी क्या लिख दिया get one latest delivered यह भी तो हमें चाहिए ना के एक latest वाला उठा के लिए delivered अगर सारे कोई pending नहीं है तो एक finish वाला उठा के लिए है इस केस में ना हमें पता है कि करना है क्या है coding जस्की इस से लिख वा रहे है that's छोटू अलगा हम कर रहे है सही है इसने देवा पूरी लॉजिक लगागी इसने का भई पहले pending get करो सही है और limit लगाओ one अच्छा pending में limit नहीं लगानी है वे one बाइदर यह इसने गड़बड कर दिये लेकिन हम यह गड़बड नहीं करेंगे हम इसको सही करके लिखेंगे सही है कॉपी आजवा अब और एक ओर देवो इसने क्या पहतरी लॉजिक लगाई है अब मैं यहाँ पर क्या करोंगा ऐसे करोंगा है मैंने का वे latest pending order await order.find status जिसका pending हो और created on minus one का मतलब है कि वो latest वाले को पहले salt इसको किया है created on से इसको limit one इसमें नहीं लगानी है limit one नहीं लगाना है क्योंके pending latest जितने हैना sequence है वो सब लेका रहा है pending जितने भी वो सब लेका रहा है ठीक है अचा लेकिन pending हमें वहां तक लाना है जहां तक मिसाल के तोर पे लास्ट से उठाना शुरू करे लास्ट का एक दो तीन लेकिन चौथा देखा delivered है तो वहीं रूप ज़ए उसके बाद भी हो सकता है pending हो पीछे कहीं लेकिन वह वह वहला नहीं है सिफ एक दो तीन तो हम इस पे लॉजिक और लगानी पड़ेगी हमारे केस में हमारे केस में हम यह लॉजिक लगानी पड़ेगी कि अगर तो लेंथ आ गई जीरो कि कोई पैंडिंग ही नहीं तो तब तो हम समझ लेंगे कि पैंडिंग कोई नहीं है अधर वाहिस हम क्या करेंगे लूप चलाके नहीं शुरू से लूप चलाएंगे सब्सक्राइब जाता है जैसी पैंडिंग के लवा कुछ और है वह रुक जाया सभी है तो अब मैं क्या करूंगा यहां से मैं करूंगा ओडर इक्वल्स तो ऐसे सभी है अच्छा पैंडिंग ओडर सभी है कि यह सिर्फ लेटेस्ट यह तो तमाम पेंडिंग अडर आगया ना इसमें कोई लिमिट नि लगी तमाम के तमाम उठा के लिए कर आजेगा तेकि तो तमाम पेंडिंग ओडर आजेगा अचा उसके बाद मैं क्या करूंगा एक लेटेस्ट वाले का एरे बनाओ और मैं बोलूंगा कि अगर तो भाई यह न लेंग जीरो तब तो कुछ करना है वो का वो भी लेकर आजेगा तो हमने वो थान लंबन यह उठाना हम क्या करेंगे हम कहेंगे के वही पैंडिंग ओर्डर डॉट फॉर्लूप इसमें ज्यादा पहतर रहेगा क्यों फॉर्लूप को ब्रेक कर सकते हैं ठीक है तो मैंने का फॉर्लूप ठीक है कितनी बार चलाना ह इसको मैंने का let i equals to zero i जब तक छोटा रहे है किसे pending orders dot length से और i plus plus ठीक है तो यह फॉर्लूप से ही होगा इकाम यह फॉर्लूप ब्रेक हो सकता है अच्छा अब मैं क्या करूँगा मैं बोलूँगा कि भाई if pending orders जो मैंने database से गट किया है उसका index i dot status equals equals अगर है अगर है तो इसको क्या करो latest pending order dot push सही है यह बला उठा के लाओ सही है अच्छा else break सही है तो यह क्या करेगा सबसे latest वाले से शुरूँ करेगा उठाना सबसे latest वाल उठाया चेक किया pending है उठा के latest में फिकेगा उसके थोड़ा एक पुराना चेक्की है वो भी pending है उठा के latest में फिकेगा उससे पहले चेक्क किया डेलिवर्ड आ रहा था यह इन प्रोग्रेस आ रहा था बस उसको वो रोग देगा है ठीक है अच्छा अब यहां पर लेकिन एक बात आगली है जहान मेरे अभी अभी अभ अगर तो इन प्रोग्रेस और डेलिवर्ड को मुझे किसमें साइट करना पड़ेगा इस वहले में करना पड़ेगा कुछ इसमें साइटिंग बनानी पड़ेगी तो यह अब प्यूरजी देख रहे हूं कहानी किस तरफ जा रही है तुम लोग थे सा भी नोट कर लिया हो त यह एक्टेंसिफ किसिम की यहाँ पर जावास्क्रिप्ट की लॉजिक से स्तमाल होगी है और जावास्क्रिप्ट इतने अच्छे से नहीं पढ़ रहे थे आप लोग बहुत कोशिश के में तो मजबूरन मुझे फिर शॉर्ट भी करना वड़ा चीजों को लेकिन अभी यहाँ पर देख रहे हैं कि बड़ा एक्स्टेंसिफ किसिम का यहाँ पर लॉजिक अपलाय हो रही है हमें अब एक ऐसी लॉजिक लगानी है कि अगर पेंडिंग हो लेटिस जितनी तो वह साब उठा ले अगर लास्ट में एक हो इन प्रोग्रस तो एक को उठाएं यह न इंटेलिजेटली मुझे उठाना तो या में हर दफा लास्ट का एक उठाओं तो भूब मसल् рав नहीं है और जाखता है तीन चार इन प्रोग्रस हो तो यह वह बلف करों कि last का एक उठाओं वो अगर in progress है तो सारे in progress उठाओं अगर वो pending है तो सारे pending हुठाओं अगर वो completed है तो सारे deliverant उठाओं तो ऐसे करके कुछ ने कुछ बोचिक लगानी की कि depending on my case, कि मेरा case किया है, हमारे पास एक बहुत ही specific किसम का case है, जो कि pizza delivery का case है, अच्छा, तो मैंने कहा कि अगर pending में कोई भी नहीं है, अगर pending की लेहन तक जीरो आ जाती है, just in case, तो क्या करो, delivered order उठाने की कोशिश करो, delivered order क्या करो गया अब, status, delivered अगर है, sort करो उसको, minus 1 से, और ऐसे करें उठाने, अच्छा, लेकिन मैं क्या करूँगा, मैं status को हटा दूँगा, क्योंकि मेरे case में delivered के लावा in progress भी है, सही है, तो मैं इसको हटा दूँगा, मैं कहूँगा, just मुझे न, find, करो sort करके, नीचे से sort करके लाओ, find, ठीक है, और limit इसमें लगी विए one, तो लेटेस्ट एक उठाके लाएंगे, तो अगर pending में कुछ नहीं है, तो लेटेस्ट वाला in progress होगा, या delivered होगा, तो मैं एक जुमला बताऊंगा, कि भाई, आपका जो यह order है, अच्छा, order number अभी तक हमने generate नहीं किया, हमें order number भी generate करना है, सही है, order number generate करने के लिए, UUID करके होता है, वो हमें इस्तमाल करना होता है, order number को generate करने के लिए, अभी क्योंके मुझे आप स्क्रेटस में order number भी बता रहा है, अच्छा, वो जब order place किया था, उस वक्त भी मुझे चाहिए था, कि मैं order number बताऊंगा, तो वेल, अभी मैं इसका जुमला बनाता हूँ, response text equals to, ऐसे वज़र से मुझे इसका नाम बता है, अच्छा, तो अब देखो, अगर यह 0 है न, length, तो यहां पर text response में अलग बना रहा हूँ, अब जहां पर, अगर 0 के लावा कुछ है, तो यहां पर response अलग बनेगा, तो दोनों में अलग-अलग response बनेगा, तो यह जार है, variable मैं top पे बन सबसे पहले मैं इसका क्या बताऊंगा, नाम, क्योंकि इस जगा पर मुझे सिर्फ एक मंगवाया है, डेटाबेस से, एक से जाधा कभी भी नहीं आएगा यहां, तो मैंने का कोई latest delivered order, ठीक है, delivered यह इस main progress भी हो सकता है, dot name, dot order name होगा actually, क्या था यहां पर देख लेते हैं अ order name था, सही है, अचा इसको पूरे होई, actually मुझे यह पूरा चाहिए होगा, सही है, यह सब मुझे चाहिए होगा, तो इन सब को मैंने जारा सा पॉपी करके यहां पर रख लिया, थाकि मैं इसको use कर सको, ठीक है, अचा यह नीचे बाले पर भी error दी रहा है, यह लेट लगा सही है, तो यह चार चीज़े मुझे डेटाबेस में, इन चारों का मैं जुमले में इस्तेमाल करूंगा, actually, तो मैंने कहां कि लेटेस्ट लेटेस्ट लेटर लेम, ठीक है, मिसाल के दर पर जॉन, अब यार, और इस डेलिवर्ड या इन प्रोग्रेस, जो भी यहां पर होग और यहां दे का, your order is, latest, delivered order, your order is delivered, ठीक है, अचानी, यह ऐसे बोलना चाहिए, चायाँ के your order for one largeीता पीजा इस죠, ऑसे बोलना चाहिए, यूर ओल्डर फॉर, सही है, वन, लाज, फाही था, सही है, पीजा इस डेलिवर्ट, ठीक है, अप्चा वन की जगह मेरे पस क्या होगा है, यह कॉन्टिटी होगा, लाज की जगह क्या होगा, पीजा साइज, सही है, साइज, और फ्लेवर्ज, अचा फ्लेवर्ज मेरे एस गलती से लगए, एस नहीं लगना चाहिए ते यहाँ, यह मेरे खाले है, वो चैट जीपीटी से लिखवाया है, अमने शाइद, उसने गड़ड़ कर दिये हुई, ठीक अधर में एस नहीं होगा है, क्योंकि इस सिंगल चीज है, तो जहाँ जहाँ पर यह फ्लेवर्ज है न, कंट्रॉल डी करके न, पूरे डॉक्यमेंट में, जहाँ जहाँ एस है महाँ से मैंने एस उड़ा दिया, सही है, जहाँ जहाँ सब जगह से, इसकीमा से भी उड़ा द सिंगल जिया, सही है, सही है, सही है, तो फहल, मोटी-मोटी बात उसने भी बता दीती, में इस डेलवर्ड, अच्छा, अब जगहा था कि वह भी बताना है, कैसे बताएंगी, कि डेलिवर्ट का जो टाइम होगा ना वो हमेशा पास्ट को होगा है ना करंट टाइम नहीं होगा फ्यूटर का नहीं होगा अभी भी मुमेंट जैस के अंदर क्या हमारे पास कोई ऐसा फंक्शन है जो पास्ट की डेट को एक तो फ्रॉम ना होता है ना कि थ्री मिनट अगो फाइव मिनट अगो, नहीं अगो पास्ट कही तो होता है, अगो पास्ट कहीं, तो फ्रॉम नौ लगा हूंगा, तो सेट हो गया ममला, कि भाई थ्री आवर अगो, या थ्री डेज अगो, या वन मन्त अगो, जो भी उसमें बात होगी वो आजेगी, तो मैंने इसको बोला कि अ और इसको मैं वो बता दूँगा, जो भी डेटाबेस से टाइम आ रहा है, मैं बोलूँगा, लेटेस्ट, डेलिवर्ड और, डॉट और, और, क्रियेटे डॉन, इसी जरह से टाइम था, अभी देख लेता है, नीचे ये मैंने सब उठा लिया, लेकिन ये नहीं उठाया, क् का टाइम नहीं है, ठीक है, लेकिन हम चलो, अब डेलिवर होते वक्त हम उसमें और एडिशन दर लेंगे, हमारे जो कलेक्शन होगा, उसमें एक परमेटर और होगा, कि डेलिवर्ड टाइम, ये डेलिवर्ड एक्ट, कि कितने बजए ये स्टेटस इसका चेंज हुए है, व मैंने का है, dot from now, सही है, कैसी javascript लगी है, कचरा हो गया पूरा, अच्छा, तो ये मैंने response design किया है, किस point के लिए, ये मैंने response design किया है, उस वक्त के लिए, कि जब क्या होगा, pending order 0 होंगे, और pending order 0 होने की सुरत में, मैं एक latest उठा लूँगा, जो भी होगा, ठीक है, pending order 0 हों जो भी ये delivered है, ये in progress है, वो यहाँ पर status बताऊंगा, मैं, कि in progress ये delivered, और at ऐसे करके बताऊ लोगा, three hours अगो, five hours अगो, few moments अगो, ऐसे, in progress में भी ये ही चलेगा, और delivered में ये ही चलेगा, cancelled में ये ही चलेगा, cancelled में ये जवाब तो, कि your order for फला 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 पीजा is cancelled at फला फल time, ऐसे करके होगा, तो ये तीनों में fix आ जा रहा है, set आ जा रहा है, ठीक है, तो इसको save कर दिया मैंने, और save करने के बाद अब मैं क्या करूंगा, भला, ठीक है, अब मुझे दूसरा एक response design करना है, else में, कि अगर तो pending आ जाते है, और दो, तीन, चार line से pending है, तो अब मैं क्या करूंगा, ये जो तीन तो मैंने कठे कर लिए for loop चला के एक गफा में, अब मैं एक और for loop चलाओंगा, बलकि अब for loop नहीं, अब मैं map चलाओंगा, क्योंकि अब मुझे, मतलब जितने भी पकड़ में आये हैं, इसमें pending order के अंदर, sequence में, उन सब पे चकर करना है map, तो अब मैं चलाओंगा map, तो मैं बलूँगा, लेटेस्ट पेंडिंग ओर्डर, dot map, सही है, और इसमें मुझे क्या मिलेगा, each order मिलेगा, सही है, ये ब्रेक नहीं होगा ना, इसमें तीन चार इतने sequence से मिलें वो ही तो है, ये उपर वाला else तो चलेगा है, ये उपर वाला क्यो अगर दस साल पहले वाला भी लाएगा, तो सीक्वेंस में ही पैंडिंग होंगे सारे, तो इसका मतलब है, मुझे ये स्टेटस इसमें बदी हटाना पड़ेगा, ये ना, और लिमिट लगा देता हूँ है, कोई बंदरा बीस की, इसके साथ और लिमिट होगाना है, तो स्ट नहीं, इसमें कुछ नहीं लगाएंगे, इसमें भी कुछ लिमिट लगानी पड़ेगी है, मैं पंदरा बीस की, कि शुरू के पंदरा बीस में उठा के लियाओ, उसमें से चेक कर लो, अच्छा, डॉल्ट लिमिट होगा तर, ये बात तुमने वहाँ सही ही है, मैंने का ये मैंने पंदरा कर दिया, अच्छा, क्योंकि मैं एज्यूम कर रहा हूं कि उसने बैक टुबैक ऑडर किया तो तीन या चार या पाँच करेगा बहुत जागा, फिर एक चीज और है, फिर मुझे यहाँ दुबारा क्वेरी लगानी की जरुद नहीं है, क्योंकि यहाँ प गी यह pending order नहीं लगेगा इसको मैं कियरा तहा हूँ recent orders ठीक है recent orders मैंने कर दीया इसको अच्छा अब क्या होगा यह सब recent order प्रें गेम चल रहा होगा है सही recent order recent order recent order प्रेंट प्रॉडर बीकर इसमें स्था लेटिस्ट पेंडिंग लेटेस पेनि ओर्टर तो रहेगा जो रीसेंट ओर्टर्स अब इसमें इस में पता लगाएंगे कर बेंद सिर्म यह भी मुझे मैप चला के पता लगाना पड़ेगा, यानि पूरी लॉजिक मेरी चेंज हो जाएगी, क्योंके वो शुरू में मैंने एक मिस्टेक करके बेल्ड करना दिया तरवाजा, अच्छा, चलो, खेर, तो अब मुझे यहीं पे जो एक फॉर लूप जो नीचे लगाया अब यह recent order, recent orders के उपर यह लूप चल रहा है, और मैं कहे रहो recent order का जो index आई है, उसका status अगर pending है, तो क्या करो latest pending order में उसको, उस recent order को उठा उठा के पेगते रहो, जब यह मैं filter out कर लूँगा, तो फिर मैं यह चेक करूँगा, कि जो है न, वो recent order कुछ भरा की नहीं भरा, अगर sequence से मुझे, क्योंके 15 order recent उठा के लिए है, सबसे जो पहले है, वो सबसे recent है, सबसे पहले जो index में मुझे मिलेगा, इस वले में, वो सबसे नया order होगा, यह सबसे पहले उसको चेक करेगा, अगर वो pending है, उठा के फिकेगा, उसको पुश करेगा, latest pending order होगा, उसके बा क्योंके minus 1 मैंने sort कर दिया, इसलिए वो पहले है, अगर में sort नहीं लगाता ना, तो सबसे last वला जो सबसे वो होता, नहीं बले last वला क्यों होता, वो शुरू से start करता, शुरू से start करता, जो पहला जंदगी में order लगा, उस वहां से लिखना, लेकिन मैंने minus यह लगाया, created on response है, तो जो सबसे last में create हुआ है, वो इस array में सबसे पहले होगा, तो वैल मैंने यहां पिसे pending order इसके अलग कर लिए, अच्छा, अब मैं check करूंगा कि भाई, अगर pending order जो है, अगर zero है, अब यह ऐसे होगा, साही है, पूरा logic change है, ठीक है, latest pending order, खाली है शुरू में, यहां से अगर भर गया, तो pending order कोई है, otherwise अगर zero है, तो यह कहानी यहां पर पहुँच भी, ठीक है, अगर zero हो गया, तो मैं क्या करूंगा, अच्छा, यह मैं दुबारा query लगा रहा हूँ, यह दुबारा query नहीं लगाने के बजाए, यही recent order का index zero समझ लोगा, यह query हट जाएगी, अब यहां पर जितने भी यह बात हो रही है, यह वली, इसमें क्या आजएगा, यही recent order का index zero आजएगा, यही recent order का index zero आजएगा, यही सबसे last, सबसे latest जो है, ठीक है, इसको भी शायद मैं, मैं भी अलग कर पलनों variable में, लेकिन फिलाल ऐसे ही सही है, मैंने कहा कि अगर pending में कोई भी नहीं है, तो सबसे last वला उठाओ, वो delivered है, वो in progress है, यह जुमला बना के भीज लो, और उसके बाद क्या किया मैंने, उसके बाद मैंने else में यह करना है, कि अब pending order में जो जो कुछ आया है, मिसाल क तो अब मैं क्या करूँगा, अच्छा मुझे पता है कि ऊपर जो response text है वो खाली है, इदर, response text खाली है यह यह इफ तो चला है नहीं है, else चल रहा है, तो इस जगह पर response का text किया है, खाली है, तो मैं response के text को मैं बोलूँगा, plus equals to, और यहां पर क्या लगाँगा मैं, recent order zero dot order name ठीक है, यह नहीं के, John, ठीक है, you have, कितने pending order, three pending orders, ठीक है, you have, three pending order, ठीक है, you have, three pending order, ठीक है, recent orders की length, ठीक है, you have, three हो गया, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, recent order का ठीक है, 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 तो मैंने का जो भी लेटेस्ट है उसमें से एक में से नेम पकड़ दो ठीक है और उसको मुखातिब कर दो अच्छा ये भी गलत है शायद क्योंकि तीन अलग अलग नाम से भी हो सकते हैं यो हर दफा में नाम पूछता हूं उसका लेकिन में भी शायद जब बंदा लॉग इन यह sign-up होगा तो मैं हर दफाव नाम नी पूछ attends नाम है या ठीक है लेकिन इसमें पॉसिबिट्टी यह भी उती कि order नाम याल होग और बंदे का नाम अलग होगा हमारे case में भी order नाम याल बंदे का नाम यज है जैसा कि मैंने बचाया था जितने भी वेबसाइट्स होती है, ऑनलाइन स्टोर होते हैं, उसमें एक यूजर का नाम होता है और एक उसके ओर्डर का नाम होता है, कि पर ओर्डर पर क्या लिखके भीजना है, तो यहां पर मैं वह वह बला नाम मेंशन करूंगा जो इसकी प्रोफाइल का नाम है, जिससे हो साइन मैरी के नाम से किया है, ऐलीना के नाम से किया है, किसी और के नाम से किया हो, लेकिन यहां पर में, तो वैल, अभी वह चीज हमारे पास नहीं है, अभी हमारा बिलकुल मिनिमल प्रोजेक्ट है तो इसमें एक ही नाम है, तो मैं उससे मुखाटिब कर लेता है, अच्छा, you have three pending orders, अच्छा, you have three pending order हो गया, यहां पर full stop, और यह यहां पर बंद, अच्छा, three pending order हो गया है, इसके बाद मुझे क्या करना है, इसके बाद मुझे बताना है, कि उन तीनों order का नाम किया है, ठीक है, three pending order, यहां पर शायद मुझे estimated time of delivery पी बताने दाने चाहिए, ठीक है, लेक सब्सक्राइब सब्सक्राइब नहीं है, estimated time of delivery क्या होता है, वो menu का पार्ट होता है, जब मैं menu से order लगा रहा होता हूँ, तो उसी वक्त में क्या करता हूँ, calculate कर लेता हूँ, कि इसने जो जो चीजे order की है, इसमें 10 minute लगता है, इसमें 15 minute और इसमें 13 minute, तो यह total order बनाने में 15 minute लगेंगे, सभी है, इन दोनों का मैं union निकाल लूँगा, जो maximum है, जो सबसे वो पकड़ दूँगा, तो यहाँ पर मुझे बताना चाहिए, लेकिन फिलहाल मैं यह करना चाहरा हूँ, जिसका यह पर शायद जरूरी नहीं है, लेकिन मैं कर रहा हूँ, जिसका यह पर शा जाने लिए, अब मैं यहाँ पे, you have three pending orders बोल के, मैं बोलूँगा के order number one, फला फला, order number two, फला फला, order number three, फला फला फला, और please be patient, last one, please be patient, your order will be there soon, ऐसे करके, तो अब यह जो बीच में तीन order है ना, इस पर यह map चला रहा हूँ, हर दफा मुझे each order मिलता है, ठीक है, latest pending order का, each order हर दफा मिलता है, अब मैं यहाँ पे बनाऊंगा, क्या, map लगाऊंगा, मैं बोलूँगा के response text plus equals two, राइट, वरना तो यह उडा देखा न, यहाँ जो लिख्या पोड़ जाएगा वरना, अगर plus equals two न लगाया तो, अब यहाँ पे देखा मैं क्या लिख रहा हूँ, अच one कैसे लिखूंगा मैं, यहाँ पे मुझे index मिलता है, right, index मिलता है मुझे, तो मैं क्या, यह i लिख देता हूँ, इसको index पूरा लिखने की ज़रोगी है, तो मैं कहूंगा i plus one, सही है, plus plus नहीं करूंगा मैं, वरना वो variable में plus मार देगा, सही है, इसका ख्याल रखना है, plus plus मे बहुत बढ़ा difference है, तो यहाँ plus one ही लगेगा हमेशा, क्योंकि यह i zero base होता है, इसलिए plus one लगेगा, उसको one base बनाने के लिए, ठीक है, order number one, comma, one large फहीता पीजा, यह ऐसे होगा, तो मैंने कहा कि one large पीजा, ठीक है, पीजा fix है, one large फजीदा पीजा, यह हो गया, उसके बाद comma, अच्छा, फिर, अच्छा, इसको one को बज़रा replace कर दू, क्या था यह quantity, क्या था यह quantity, क्यूटिटी बाए, each order dot qt बाए है, सही है, large में क्या है भई, size, पीजा size, और पीजा flavor, पीजा flavor, ठीक है, पीजा, order number one, one large फजीदा पीजा, ठीक है, फिर, उसके बाद order number two, यह खुद ही घुमेगा, अगली दफा, तीन दफा घुमेगा, यह अगर तीन order रह दो, ठीक है, फिर, order number three, two, two, small, thick cup pizza, ऐसे कर भी, ठीक है, और last में मैं क्या, यह अब तीन दफा घुमे गई है, यह चार दफा जितनी दफा घुमना हो, भूमे गई है, और उसके बाद में क्या करूँगा, यहा पर, दुबारा होंगा, और response text के अंदर, मजीद plus equals to करूँगा, और मैं इसको क्या बोलूँगा, space जरूरी है, ठीक है, और, please be patient, patient, your order will be, will be delivered soon, ठीक है, अच्छा, अब यह देखो, या तो यह इफ चलेगा, तो यह response का text बन जाएगा, अगर यह else चलेगा, तो यह response का text बन जाएगा, तो इस जगह पर जब मैं पहुँँगा, तो मेरा response ready है, भेजने के लिए, तो मैं just क्या करूँगा, यह इसको उड़ा दता हूँगा, अलग से पुराना बनाया बता हूँगा, अब मैं यहाँ पर response का text रखके भेजूँगा सीधा, तो मेरा response पहुँच जाएगा, तो right now, अभी अगर मैं इसको चेक करूँगा, तो देखते हैं अब यह क्या बताता इसने वहला, Malik, you have one pending order, अब है S लगा दिया इसने, इसको भी handle करना हूँगा, कि वो अगर एक से ज्यादा हो तो S लगाए, एक से कम हो तो S न लगाए, अभी देखते हैं यह कैसे handle होता है, order number one, three large undefined pizza, इसको, spelling गलत की है, मैंने शाए, flavor, अच्छा वो database में S के साथ save हुआ है, आज वो database में भी save, change कर देते हैं, इसको S रटा देते हैं, सभी है, update, सभी है, update कर गिया इसको, इसमें भी flavor में S क्यूंके नहीं आना चाहिए, flavor last में चला गिया, refresh, refresh, change कर दो, अच्छा, इसको, अगर मैं change कर दू, John Smith लिख के, तो यहाँ पर यहाँ पर यह John Smith चेंग देगा, सभी है, कोई भी चीज यहाँ से मैं हाथ से change कर सकता हूँ, यहाथ से change करना वेसा, recommended नहीं होता है, लिगें कर सकता हूँ, अच्छा, आओ, दुबारा पूछते हैं से, सभी है, John Smith, you have one pending order, order number one, three large, तिक का पीजा, चाहिए, प्लीस बीचेंट, your order will be delivered soon, अब यहाँ पर ने कुछ गडबर्स है, number एक गडबर्स तो यह order मैं एस नहीं लगना चाहिए, तो एक एक करके, one step at a time, अब यह एस क्यों लग रहा है, क्योंकि मैंने एस लिखा है, hard-puted, ठीक है, एस लिखा है, यहाँ पर मैंना, अब इस इतने पार्ट को मैंने क्या करना है, conditional बनाना है, conditional मैं कैसे बनाऊंगा, कि मैं बुलूँगा latest pending orders जो है न, इसकी length अगर एक से ज्यादा है, तो ऐस लगेगा, otherwise ऐस नहीं लगेगा, तो मैंने कहा कि dot length अगर है, greater than है अगर once है, ठीक है, question mark, तो क्या लगाओगे, अब orders लगाओगे, otherwise अब लगाओगे, order, सही है, तो इतने को पहले चेक करते हैं, यह wrap हुआवा है, इसलिए थोड़ा गडबड़ कर रहा है, यह असल मैं wrap चुकी है न मैंने इसको, तो यह पागल हो रहा है, बारहल यह indicate कर रहा है कि यह इतना green है, और यह इदर से भी green है, तो यह साथ है तो यह बीच में space नहीं है, तो dollar इसका यहाँ आगे है, बाकी का यहाँ आगे है, ठीक है, तो यह जुमला construct हो गया हमारा थोड़ा सा, अब मैं इससे दुवारा पूछता हूँ, तो अब इसको S नहीं लगाना चाहिए, S यह जब लगाएगा, जब यह 2 हो जाएंगे, ठीक है, You have one pending order, order number one, 3 large stick का पीजा, अब यह order number one भी इसको नहीं बोलना चाहिए, अकर अज़ सिर्फ एक order रही, यह दो या तीन में बोल सकता है, लेकिन सिर्फ एक में नहीं बोलना चाहिए, तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, यह order number one जो लिखी विया ना बात, इतना पार्ट है, इसको भी conditional बना दूँगा, किस केस में, कि अगर वो क्या कहते हैं, हाँ, अगर एक से ज्यादा होता हूँ, तो मैंने यहाँ पर बोला, कि भई, order number one को जो है ना, यहाँ से कर दो, cut, ठीक है, और यहाँ पर क्या करो, एक अधत लगा दो, if, और मैं यहाँ पर क्या बोल देता हूँ, कि यह order number one दिया जाएगा, कैसे करके दिया जाएगा बहला, ऐसे करके दिया जाएगा, सभी है, तो if अगर क्या हो बहला, यह latest order की जो length है ना, अगर, यही बहला, बिल्कुल exact same, इसमें condition लगेगी, ठीक है, तो यह जब यह map चलेगा जब, तो यह check करेगा, और फिर यह order number one को conditional ही लगाएगा, अच्छा, अब जो को होना किया चाहिए, order के बाद full stop आगया ना, अब यहां पर space आएगा, ठीक है, अच्छा, यहां पर मैंने last में कॉमा दिये, तो यहां पर भी space आएगा, ठीक है, अच्छा, यह वाला space universal है, क्योंकि यह इसके बाद भी आ सकता है, और इसके बाद भी आ सकता है, तो यह space universal रहेगा, spaces का भी खास ख्याल रटना होता है, ठीक है, कॉमा डबल नहीं होना चाहिए, फॉल स्टॉप डबल नहीं होना चाहिए, तीनो चारो सिनेरियो में, वरना उसको पढ़ेगी फिर वह बहुत गलत तरीके से, बहुत वाहियाद तरीके से, अच्छा, यह जो भी हम plain text में कर रहे हैं, इसके एक language बगाएद है, जिसको कहते हैं SSML, थोड़ी ही देर में हम बजाए simple plain text करने के, इसको SSML बनाना शुकरेंगे, यह इस तरह plain text को ना कभी भी सही तरह से बढ़ेगी नहीं हो, हम जितना अच्छे से उसको कर रहे हैं ख्याल रख रहे हैं, यह इस पेस बाइर ख्याल रखना पढ़ रहे हैं, मैं SSML में ना इस पेस का ख्याल थोड़ा कम रखना पढ़ता है, वो उसमें mark-ups होते हैं उसके, वैल अभी थोड़ी देर में उस पे जाता है, अच्छा यह जितनी चीज़ें मैं बता रहा हूँ ना कि हम यह भी पढ़ेंगे, यह भी पढ़ेंगे, यह भी पढ़ेंगे, क्योंकि यह इतनी सारी चीज़ें ना और हमें यह जल्दी करने हैं तो इसलिए और उसका कोई sequence सेट नहीं हुआ हूँ इस वक्त राइट ना कोई ऐसा sequence नहीं बना हूँ कि हम पहले क्या पढ़ेंगे बाद में क्या पढ़ेंगे, sequence क्योंकि बनता है book से भाई, बुक डायलोग फ्लोग कोई है नहीं डॉक्यूमेंट्स इसके जए नहीं कितने अच्छे हुई है नहीं और डॉक्यूमेंट्स के अंदर भी sequence से यह चीज़ें नहीं हैं अगर आपने एक्स्प्लोर थोड़ा बहुत किया हूँ और डॉक्यूमेंट्स तो यह जो मैं बाते तो यह जो चीज बहुत देख लिए और नंबर वन को हमने देख लिया हुए और उसके बाद हम निये जुम्ला क्या बनेगा जुमला यह बनेगा जुमला यह बनेगा ठीक है उसके बाद यह बोलेगा कि वन अच्छा यहां पर यह जुम्ला कुछ बन नहीं रहा ठीक यू हवन पैंडिंग और अब उसको बताना है कि कैसे बताना है जाए तो फॉर लगाना पड़ेगा बीच में अगर एक है तो सिर्फ तो इसका मतलब है कि इस इफ के साथ एक लगा दूँगा और फॉर एट कर दूँगा ठीक है फॉर पता नहीं फॉर सही रहेगा या इसके लिए को बहतर वर्ड हो सकता है मैं कहूंगा एर अगर ऐसा है ना तो फॉर लगा दो इसमें यही होगा लेकिन इसमें क्या होगा फॉर होगा ठीक है इस पेस देखो लगावाए लिए तो यह ओर ओर होगा शायर पतनी इस ओर्डर में फुल स्टॉप भी नहीं लगेगा यह फुल स्टॉप भी अब कंडिशनल हो जाएगा तो इस फुल स्टॉप को यहां से कट करूँगा मैं ओर्डर के साथ लागे फुल स्टॉप लगाऊंगा और यह जस्ट ऐसे रहेगा तो यह ओर्डर और यह फिर फॉर आएगा और फिर यहां से शुरू करेगा तो फुल स्टॉप को भी कंडिशनल बना दिया हमना, तो बिलकुल कंडिशनल यह जुम्ला एक कंस्ट्रॉक्ट हो रहा है, आजो अब ज़रा, माई ओर्डर, ना, देखते हैं, देखते हैं, पहले वन पर उसको अच्छी तरह टैस्ट पर लगता है, जॉन स्मित, यूवन पेंडिग ओर्डर फॉर थ्री लार्ज तिकका पीजा, बिल्कुल सही हो गया है, प्लीज बीपेशन्ट, ओर्डर विल डेलिवर्ट सोगे, अच्छा, अब तुम जो बता रहे थे हैं, वो क्या बता रहे हैं? अगर इंडेक्स तो जिलो से स्टार्ट होता है, लेकिन अगर किसी में एक आइटम है, लाइन नंबर 170 से लेके, और 100 लाइन का कोर्ड हो चुक है, अल्मोस्ट, ठीक है, ठीक है, 100 लाइन से 17 लाइन का कोर्ड है कुछ, जो हमने क्या किया है, हमने लॉजिक लगाई है, कि डिपेंडिंग ओन कि कितने ओडर डेटाबेस में मौझूद है, उससे जुम्ले को कंस्ट्रक्ट करना, ठीक है, तो अच्छा अब यहां पर ने एक चीज आप गोर से समझोगे न, तो डायलोग फ्लो कुछ भी नहीं है, ये काम, ये काम किसी भी वेब अप्लिकेशन में किया जा सकता है, ये जुम्ला कंस्ट्रक करके देना, भई बंदे ने का, get order, request गई, पीसे order जितने थे, वापस आया एक जुम्ला, और वेब साइट बोल के बता है, समझ रही हो बात, तो जो मैं कहता हूने कि यार ये वेब साइट सारी आप से बात करेगी मोबाइल, अच् समझ नहीं है कि लोगों को बात, तो मैं, यहाँ पर आपको ये चीज समझ आ जानी चाहिए, कि डायलोग फ्लो हो या नहीं हो, वाइस अप्लिकेशन का डायलोग फ्लो सो कोई तालोग नहीं हो, किसी भी मोबाइल एब, मैंना, फॉर्म है न, फॉर्म फिल कर रहा है बंदा साहिन अपको फॉर्म है, जैसी पेज खुले, वो बोले, वोईस में, कि सर, वाइस या नेम, और बंदा या तो टाइप कर दे, या तो बोल दे, ठीक है, टाइप कर दे फिलाए, टाइप कर दे उसने जों, एंटर, नेम बदा चाहिए उसको, ठीक है, अब वो अगले पेज पेज पे मुव हुआ, एक पेज पे एक बात पुछी जा रही है, बहुत सिंपल बेसिक चीज है, अगले पेज पे जैसे हैं गिया, तो अब जुमला जो आएगा, यहा, सर्वर से बनके, क्या आएगा, ओके जॉन, टेल मी और इमेल एडर्स, इमेल एडर्स किक खा उसने, पिर नेक्स दबाया है, ओके जॉन, प्लीज टाइब एक पासवर्ड, और रमेंबर, दो नॉट टेल एडर्स किया, बोला हुआ, नेक्स किया, वेल्कम जॉन, यॉर साइन अब इस सक्सेस्फुल, ऐसे बोल के बता रहा हूँ, और अब आगे सारी UI voice पो, बहुत इसली हो सक अच्छा और इस चीज पर जो लिमिटेशन है वो सिर्फ एक है, वो यह है कि voice से जब बोलता है ना, बन्ना, इन्पुट रहा है, वो अच्छा नहीं है, और वो इस निपुट है वो अभी तक धंगा नहीं है, गूगल का, और अभी मैं आपको इस मौके पर यह बताना चाह का तो कोर्स है, लेकिन यह असल में AI-as-a-service का कोर्स है, हमने इसमें AI-as-a-service वली चीज ने सारी पढ़ लिए, कि ऐसा AI जो पहले से बना रहा है, हम उसको जास यूस करें, चैट-जी-बिटी इस AI-as-a-service, हम बनीर AI यह उसको उसको यूस करता है, तो अभी तक हम जो speech-to-text का जो अलकौरिफा में इस्तवाल करते है, वह गूगल का जगता है, या AWS का जगता है, अब गूगल का जो ट्रेइनिंग डेटा है, वह गूगल की मरजी का है, गूगल ने कहा से ट्रेइनिग डेटा लाया, क्या दिया, उसको हमें कुछ नहीं पगाए, अचा, पबिक जो डिक्ष्णरी में मौझूद नहीं है, वह भगड़े गई लिए, अब चैट GPT या ओपन AI के आने के बाद नहीं है, क्योंकि पूरे पब्लिक डेटा पर यह गूगा है, और इसमें कोई फैबरिकेशन नहीं हुगी है, यह एजट इस पब्लिक डेटा का वो टोकन उठा अपनी, और यह आपका model होगी है, इस model से आप हर काम करवा सकता है, ट्रांशलेशन करवा सकते हैं, speech-to-text, text-to-image, image-to-text, इस सारे काम करवा सकते हैं, तो अब क्या होगा, कि ऐसा आ चुक है है Whisper के नाम से, अभी तक उसकी service नहीं है, वो ऐसा data set पढ़ा है, इसी नहीं ट्र जो है उसका टेक्स टु स्पीच गूगल से हजार जर्जा बहतर होगा, मेरे यह जाती ख्यार है, ठीक है, और उसका रीजन यह है कि गूगल के पार जो डेटा है, वो गूगल ने फैबरिकेटेट डेटा बे ट्रेन किया उसको, और बहुत सोच समझ के किया होगा, लेकिन हुंटाना वदू में बात की उर्दू में शुरू होगिया उसने पोला एक अछे हो लिगिन इतना उच्छा यह लगिनृ बोल रहा है बाते कर दो लाई लेंग्वेज मॉडल यह असल में बनाएं तो लेंग्वेज अब ही जैसे ही व्सपर बग़र है, टाइप कि एक, दो समझ्य भी भी वैसा ही होगा अब बाहे उसको सब्योरेंग जो है गहां जो आर्रा यह यह था लुक्ति त包 हम जुश्वायाये काैसं है कि उसके ऊपर अगर उसको इसको स्तमाल करते विए आप model train कर रहे हैं, उसको स्तमाल करते विए आप AI वना रहे हैं, उसमें पैरमेटर बहुत सारी चाहिए होते हैं, छोटी डेटा सैक्ट पर पो ट्रेंड नहीं होता है, समझ रहो, मिसाल के दौर पर मुझे अगर translation का बनाना है, कि एक लेंग्वी तो तो उसमें training data कैसा होगा? Training data यह होगा कि key value pair होगा कि एक जुमला होगा उसका translation उसके सामने फिर दूसरा जुमला होगा उसका translation उसके सामने ऐसे होता है ऐसे करके उसको data देना होता है और उसके उपर parameters select करने होता है कौन सा parameter का क्या मतलग है ठीक है? फिर उसके epochs वगरा set करने होता है hyper parameters set करने होता है वो सारा deep learning का अपना एक classic तरीका है उसका काम को करने में वो दे के उसको और training उसकी चलाता है मगर मसला यह है कि अगर उसको मैंने 2-4 million दिये ना तो वो सही काम नहीं करता है उसको billions of parameters दो ना जब जाके वो मज़ेदारी कराता है ठीक है? अच्छा हमारे पास आम तोर पे लोगों ने जो कोशिश की ना उसको train करने की वो किये 70-80,000 parameters पे 1,000,000 parameters पे यह उसका minimum threshold है इससे कम पे तो वो बिलकुल ही वहयात चलता है 70-80,000 parameters पे पेरमेटर नी training data की बात होगी है parameters असल में वो terminology अलग है कि उसको 70,000 translations अगर मैंने दी ना एक-एक लाइन करके तो यह उसका minimum threshold है इससे कम पे तो वो ऐसे ऐसे भी नहीं करेंगा सांस भी नहीं लेगा तो उसको चाहिए हो तो ज्यादा डेटा अब उसको 4, 5, 10,000,000 अपने तो वो एक-दो सांस लेगा और वो 50% accuracy पे चलेगा जैसे वो training data बड़ा होगा ना उसका size वो billions और trillions उसको आप देंगे ज़ेगा तो फिर वो फुल खड़ा होगे डास करने जाएगा ऐसा हिसा है अब यह जितनी companies थी ना पिछले दुनों आपने देखा था एक boom आया होता AI में freelance में भी बहुत पैसे कमा रहे थे लोग, बड़े-बड़े start-ups कुल रहे थे बड़ी-बड़ी companies कुल रही थी वो सब के सब जएना क्या कर रहे थे बड़े-बड़े दावे कर रहे थे कि हम AI ऐसा बना देंगे, हम AI ऐसा बना देंगे और करके आ रहे थे कि थोड़ा सा डेटा था उनके पास कहीं जरुदर से खरीद वरीद के स्मगल करके लाके जो भी अलग-अलग जिसको जहां से मिला डेटा वो लाके और चार डिवेलपर बिठा के ना आपको दे दिया बड़ी-बड़ी मशीने लगा दिया उन्होंने खरोट रही है अब वो 40% 30% रिजल्ट उनका आया है आप देखें लाए इंटरनेट पर जो बड़ी कंपनीज खुली है यही उसका राशो है 40% 30% रिजल्ट है तो बहुत कम ऐसा है जैसे उबर बगारा के बहुत accuracy हो लेगा थे 70% तक लेगा थे कुछ अपनी चीजों का वो केगल पर पढ़े सारे वाब जाके देखेंगा कॉम्पेटिशन होते थे तो बहाँ पर 60-65 पर तो सारे प्राइज जा रहे होते थे आम तॉर्ट इंट्रस्ट है को अगर जाता रहे वापतों तो ये वाला काम ना सब कर रहे थे अच्छा मगर ये फेल हो गया तरीखा फेल इसलिए हो गया क्योंकि हर कंपनी के पास इतनी रिसोर्स निया इतना डेटा निया आप इसी वज़ा से लोग कहने लग लग गयते है ये डेटा का दोर है डेटा सब कुछ है जिसके बाद डेटा है वो केंग है ये डेटा का चक्र ता वो सारा ये था कि डेटा जिसके बास होगा और उसको सही तरह से tune कर लिया तो वो प्रेन हो जाता था फिर वो AI बन जाता था फिर उस AI को बेचते थे ऐसा सर्विस बना दे कि रेक्वेस्ट आई किया भेजा वापस तो यह गूगल का जो यह स्पीश टू टेक्स्ट है गूगल का जो इमेज रिकेगनेशन की जो API है यह सब इसके उपर बनी वी इसी तरीके पर चलके बनी वी अब लेकिन मामला चेंज हो गया एलॉन मस्क ने खिर खुर्ट नहीं बनाया यह उसने किसी से खरीद है तो वह कुछ लड़के थे उन्ह लोगी को सीधा कर दो lline को तो पूरे टेक्सको सीधा कर दिया तो जितने वर्ड्स उतने टोकन उतने परामिटर को करें सत्रा बिल्यांट ऑ्छ कि को बुले त्रियम हो गया उसने और यह बनाय है असल में बेसिक है वो completion जिसको कहते हैं, text completion, वो कहते है कि अगर, जिसको कितने billion मिल गया है, जिसको 17 billion उसको words मिल गया है, chain में मिल गया है, ठीक है, जिसको ब्लॉग लिखा था, वो आया है, उसको सीधा किया, ब्लॉग खतम हुए, फिर इसने कोई article लिखा था, वहाँ से इसका article चुरूँ हो गया, ठीक है, फिर इन्हों ने कोई post की थी Facebook पे, उसको सीधा किया, उसके आगे लगा, तो एक line में पूरा internet एक line में लिखा हो रहे है, open AI जिंदा, पूरा internet गया है, जिसका written data, text data, वो पूरा वो करता क्या है, वो करता यह है, कि आपको बोलता है, कि आप एक लिखो, जुमला, और हम प्रेडिट करेंगे, कि यह जुमला जो है इसके आगे क्या होना चाहिए, यह यहां से आगे हम बोलेंगे, आप थोड़ा सा बोलो, complete हम करेंगे, सभी है, अच्छा, वो complete करना जो है अच्छा, इसमें मेन रोल जो सबसे अधा कर रहा है, जैसे कोड़ जाप है, अच्छा, कोड़ की तो बात में उन्होंने इंप्लिमेंटेशन किये, शुरू में तो यह आटो कम्प्लीट ही था, क्योंकि डीप लर्निंग में, या नियूरल नेटवर्क की अगर हम बात करें तो इसमें ही होता है कि एक लेयर बन गई न, उसके ओपर आप दूसरी लेयर बनाता है, फिर तीसरी लेयर बनाता है, तो पहली लेयर भी वो यह वाली है, जो मैं बता रहा हूँ, तो आपने उससे बोला, कि हुई इस दा प्रेजेटनेट आफ पाकिस्तान, अब किसी ने कह हुई इस दा प्रेजेटन अफ पाकिस्तान, तो वो नीचे उसको कंप्लीट कर दिया, उसने प्रेडिट किया कि इसके बाद क्या आना चलिए, इसके बाद जवाब आना चाहिए, सवाल पूरा होगे तो जवाब आना चाहिए, तो इंटरनेट पे कहीं भी किसी ने वो जव और कहीं कहीं पे किसी ने ये भी बोलौगा कि डोनल टरॉम फला फला सन तक तक था, उसके बाद जो वाइडन फला फला सन से, तो अब इतनी सारी possibilities में से, ये जुमले के बाद क्या क्या आ सकता है, जो डेटा सेट था, उसके अंदर क्या क्या आ सकता है, वो सारा result यू आता अब उसके ऊपर एक निया वो है लेयर है ठीक है अब इससे समझोगे ना इसको इससे सोचना शुरू करोगे और थोड़ा सा कर एयाई का बैग्राउंड है किसी का उसको सब समझ आ जाजाएगा कि ये कोड कैसे ला रहे है और ये इमेज कैसे ला रहे है तो खेर इतना बात सम है अब होगा क्या कि ये ट्रेनिंग वाला मंजन है न ये सर्फ बड़ी कंपनी करेंगी जैसे के ओपन आई गूगल माइक्रोसॉफ्ट शायद वो भी ना करें शायद कोई अलगी कंपनी हो जो सर्फ मॉडल ट्रेन करती हो बाकी लोग क्या करेंगे अब ये मॉडल उठाया अब ये अपना एक लेयर बनाया उतर जिसको इन्होंने फाइन ट्यूनिंग का नाम दिया नियूरल नेट्वरक पसको लेयर का नाम देते हैं अब इसको पता नहीं इस तरह कुछ नाम है एक लेयर अपना बनाया और उसको चला दिया अब उसमें उसने बोल दिया कि यह पिर जाहर हो यह बेसिक तो नहीं एतना उसमें और उन्होंने बहुत कुछ लगाया वे बीचे वह वाइट पेपर पूरा लिखा है अगर आप किसी को मुका मिले तो यह ओपने आई वालों का वाइट पेपर खोल के पढ़िएगा बलके अभी यह मैट ने भी जो एना एक एले एम एम करके पता नहीं क्या नाम है उसका सुना पता चला आपनों उन्होंने भी वाइट पेपर लिख दिया है कि हम जो बनाया रहे न वह ऐसे बना रहे हैं तो सब कूद गया है यह उपन याई ने अप्तदा किये इस तरह का ट्रांस्फॉर्मर बेस बना गएगी और बाकी लोग सारे उसमें कूद गया है अचा अब इन फ्यूचर होगा क्या इन फ्यूचर होगा यह कि इस तरह कि अपना मॉडल कोई भी ट्रेंड ने करेंगा ओपन याई जैसे चार पांच छे दस बारा कंपनीज होंगी जिनके सत्रा सत्रा सौसो बिलियन पैरामेटर के अच्छा आप चूस करेंगे कि यार मेरा वाला काम इनमें से बेस्ट पॉन कर दोएगा आप वो यूस करेंगे चलाएंगे रिजल्ट आएगा चलाएगा तो यह हुआ गरेगा इन फ्यूचर तो यहां से उसका प्रॉपर आगाज हो गया है वैसे तो आज से चार सार पहले हो गया था जब गूगल का इमेज रेकिनेशन का जो अलगौरिफम आया था अप्याई आई थी कि अब उसको इमेज बेचते थे वो इमेज में क्या कुछ है ना उसकी एक्स्प्लेशन पुरी ला दे था जैसन फॉर में बहुत बड़ा सा जैसन बेचता है चार तीन चार सो केवी का जेसन बेचता था कि इसमें क्या किया है तो वो AI as a service का पहला दौर था यह शायद अब यहां से एक second एक नए दौर का आवाज हो गया AI as a service में तो अपना model train करना expensive है time consuming है और उसमें expertise वो चाहिए जो अवेलेबल नहीं है क्योंके machine learning general को आती बहुत highly charge करते हैं और लोग बहुत कम available है बहुत सारे आसे लोग है जो बोलते आती आती बाती उनको कुछ नहीं है अब उसको प्रूफ करने का भी कोई तरीखा नहीं है तो इसका हल आखर में किया निकला था कि उन्होंने प्लैटफॉर्म मना दिए केगल उन्होंने बोला भाई हायर वायर किसी को नहीं करेंगे ये प्रॉब्लम है जो 56% तक ले गया इसकी अकुरेशी सतर अधार डॉलर उसके ये चल रहा था मारे लिए तो कंपनी तो हायर ही नहीं करती तो AI के डिवलपर को AI का मॉडल ट्रेंड करने वाला बंद उनको हायर नह कि गूगल जो AI का डिवलपर हायर कर रहा है उससे वो क्या क्या रिक्वायर्मेंट है उनका इंटर्व्यू का क्वेस्टन आप देखेंगे आप बोलेंगे क्या इंटर्व्यू का क्वेस्टन है भाई यह यूमनली तो पॉसिबल ही नहीं कि आदे गंटे के इंटर्व्यू फारिद है तो उसको बुला के अपने पास रखा है इस तरह से लोगों को हायर किया है तो AI as a service जो है अब ये future है इसके अंदर jobs भी निकलेंगी लोग बिलाज हिजक्त लोग अपने पास hire करेंगे कि अच्छा है open AI यह बना वैप predictable है कि है हो जाता है यह गाम से jobs भी होंगी इसकी freelance में भी इसका काम है और जो end user की application है वो इससे बन सकती है उस वाले AI का result है वो 0 से लेके 1 तक का यह number आता है भाई 0.7 that's it यह result है इसकी तंखा मिल रही है लेकिन हमें इसकी तंखा नहीं मिले हमें मिलेगी mobile app बनाने की तंखा हमें मिलेगी web application बनाने की तंख service development तो आज की class को मेरे खेल हम तो यहीं तक रखते हैं बलके यह क्या हम कर रहे थे सको complete here लेते हैं थोड़ा सा order हम कर रहे थे ना तो यह जुम्ला तो मने साही कर लिया इसका अब ही एकला क्या रह गया था मारा जुम्ला तो इसका हमने साही कर लिया था status of my order हाँ बस एक इसमें order और प्लेस करते हैं दो पेंडिंग हो जाएंगे तो फिर देखते हैं दो पर यह कैसा दे रहा जवाब दो पर यह अगर सही दे रहा होगा जौन यूएफ वन पेंडिंग और फॉर थ्री लार्ज तिकका बीजा प्लीज बीचेंट अच्छा प्लीज बीचेंट के बाद शायद कॉमा नहीं चाहिए और यह हो गया अब एक order और प्लेस करते हैं यहां से नहीं में अंका के और आम प्लो है नो हो मलीख है को के मलीख हाव मनी फिज चाहिंट बीच वी लाइड यां पगड़ें आ प्लेगा है तो मैं उसको बुलूँगा ना कि large तिका पीजा तो यह large तिकता दोनों पकड़ेगा वैं, server crash हो गया, मिला server को क्या हो गया, pizza flavors is required तो सही तो है, pizza flavor मिला तो है नहीं, यहाँ तो pizza flavor मिला है ना मुझे अच्छा, इसमें भी S लगा है इसमें भी S लगावा, यहां से S हटा देते हैं यहां से भी S हटाना बढ़ेगा हम एक्चली ना वो S कहीं पे भी नहीं होना चाहिए था, वो शायद गल्ती से शुरू में S लगा दिया था ना वो S हर जगा से हटा दिया, यहां से नहीं हटाया पीजा फ्लेवर का ऐसा अटा दिया हमने, सेफ सही है, अच्छा मैंने कहा कि प्लेस ओर्डर फॉर वन इसमॉल तिक्का पीजा, यह पकड़ देगा सारा, सिर्फ नाम पूछेगा मुछ से ली ठीक है, प्लीस टेल मी और नेम, बाकी की तीन चीज़ है यह अच्छा इस वन इसमॉल प्रालीक थिck निदी पेखल दो Πरीजी और यह अभी तक यह क्यों आ रहा है, this came reply from server, यह बारहल यह इसने place कर दिया, order, लेकिन यह order place पर वो मने सही तो कर दिया था, अभी भी वो ऐसा अजीब से क्यों आ रहा है, new order है नहीं किरा, अड़े भाई, यह यहाँ भी लगा है, reply came from server, अचा, सही है, your pizza is on the way, तक काफी है, अच यहाँ पर मुझे order number बताना चाहिए था, लेकिन order number मैंने generate नहीं किया, देखते हैं अभी हम करके check करते हैं, well, तो यह order place होगा हमारे पास, your pizza is on the way, तक यहाँ पर आया सही लिखा हुआ, और, अब मैंने का के, भई, order status, ठीक है जी, order status में बिसने क्या बोला, के Malik, you have two pending orders, order number one, one small thick pizza, order number two, three large thick pizza, please be patient, your order will be delivered soon, तो इसने बिल्कुल सही जुमला बनाती है, अच्छा, अब यह जुमला हमें SSML में इसको बनाना है, अभी तो यह basic है, अभी हमने यह पूरा advance नहीं किया इसको, इसका अभी SSML हमें बनाना है, अलक से, अच्छा, SSML अलक से बनाना है और यह ऐसे ही रहेगा अपनी जगा, उसका reason किया है, reason उसका यह है, कि most of the time, दिखाने वाला जो answer है, और बोलने वाला जो answer है, वो अलग होता है, most of the time, ठीक है, मिसाल के दोर, अगर बंदे ने weather पूछा है, कि what's the weather, तो screen पे अब क्या दिखाओगे, screen पे अब दिखाओगे temperature, इससे बूछते है, hey Siri, what's the temperature, अब बोलना, hey Siri, what's the weather, it's currently clear and 22 degrees, अच्छा, ये ना इसने बोला, it's clear and 22 degrees, लेकिन screen पे देखो, इसने क्या-क्या दिखाओगे, अगर मेरी screen दिख ली है, तो में ओको दूर से तो, या मैं, maybe share कर दूँ यहाँ पे, इसक्रीन पे जोएने, इसने, ये कुछ बताया है, ठीक है, कराची, clear, chances of rain, zero, काफी कुछ बता रही है, ठीक है, अगर नीचे में देखूँ, तो ये लिख के इसने जो बताया है, और बोल के इसने जो बताया है, उसमें काफी difference है दोनों, ठीक है, तो अभी कोई प्रॉपर कोई example तो मेरे जहन में हा रही है, लेकिन most of the time ऐसा होता है, कि लिख के हम अलग दिखा रहे होते हैं, और बोल के हम कुछ और बता रहे होते हैं, ठीक है, तो या उसको ऐसे समझ लो, आ गई ना example, जैसे गर बंदा कुछता है, कि what's the temperature, तो लिख के जो मैं बताऊ और गोल उपर लगाऊँगा, मुन्ना, सेंटीग्रेट का गोल और सी लिखोगा मैं, अच्छा, ये मैंने लिख के बता दिया, लेकिन बोलने में सेंटीग्रेट की स्पैलिंग शायद पूर ही लिखनी पड़े हैं, ठीक है, और सी सिर्फ नहीं चलेगा, क्या कुछ बना दी कोई डेकोरेटिव चीज मैंने लगा दी अगर दिखने वाले रिस्पांस पे तो बोलने वाला रिस्पांस उससे अलग होगा, ठीक है, बोलने वाले रिस्पांस में बोलेगा के इस 22 डिग्रीज, चलैप, अब वो चलैप, बोलवाना है, तो उसके लिए वो जरू बनने वाले रिस्पांस है, और बोलने वाले रिस्पांस है, यह अलग-अलग होगा, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यह तो टेक्स बन गी अपनी जगा, इसके बनाने के साथ साथ, along with this text response, हमें SSML response भी बनाना पड़ेगा, ठीक है, तो मे भी हम यह आज की क्लास को यही त ठीक है, और SSML जब आएगा हमारे पास, तो हम उसको देखेंगे के वो, उसको, उसमें काफी चीज़े मौजूद है, कि भई अभी कुछ, अभी बोलने में सीधा-सीधा थोड़ी बोलता है हर बात बन्दा, मैं हर बात सीधी-सीधी बोलूँँगा, तो पता ही नी चलेगा मैं को के, मैं बोल क्या रहा हुँ, है ना, जो यह न जो एप साछ आख ऑ लोता है, बोलने में सिर्फ यह दर आख आवाज को कम क्या हो हुआ क्म राहि Coordinator, चैघ आप को जोड़ कित बोल रहाँ मैं हात भी मूब कर रहा हूं, लुग साछ निधाए होतीजिनियो आख तो बोल सारी चीज़ है तो SSML में वो तमाम चीज़े महाँ हुआ है कि ये बात excited हो के बोलना है कि you are hundred percent सही है ये you have got sixteen hundred likes और इस चीज़ को जह हो plain में बोलना है कि you have got no likes plain बोलना है ठीक है या sorry you are failed in exam तो इसको थोड़ा साइड हो के बोलना है sorry you are failed in exam किसी जिमें pitch high रखनी है pitch low रखनी है speed क्या रखनी है अवाज की सारे controls अच्छा यहां पर in general भी अगर यह सारे controls मुझे चाहिए ना तो यह setting में जाके यहां पर मैं जाओंगा speech में और यहां पर उस सारे controls मुझे देख रहे है speaking rate pitch और volume gain ठीक है audio का कोई effect अगर मुझे चाहिए वेल अभी हम फिलाल के लिए इसको यहीं तक रखते हैं तो यह अब next हम यह discuss करेंगे तो हमारी अभी प्लेट में क्या-क्या चीज मौजूद है ssml मौजूद है context अभी तक हमने discuss नहीं किया वो मौजूद है multiple inputs जो जब users input लेते multiple inputs लेना यह मने निसीखा कि अगर flower order कर रहा है तो flower अभी कौन-कौन से color चाहिए मैंने का red भी डाल तो yellow भी डाल दो और white भी डाल तो red यह white yellow तीन color में input ले रहा हम तो वह array होगा check लगा array में जाएग तो तीन चीजें हो गई है number 4 चीज हमने वह नहीं किया अभी तक कि हर parameter collect करने पर वह सीधा जाए slot filling वह पूरा नहीं कि अला पुस्यों